हेलो my dear students, कैसे हैं सभी? उम्मीद करता हूँ सभी मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, व्यस्त होंगे। तो दोस्तों, हमने लास्ट वीडियोस में हम मेंसुरेशन टॉपिक पढ़ रहे थे और उसकी थ्योरी के बारे में हमने डिस्कस किया था और थ्योरी के हमने कम से कम तीन वीडियो हमने कंप्लीट कर लिए हैं, जिसके अंदर ट्रायंगल भी हमने पढ़ा है, क्वाड्रिलेटरल भी पढ़ा है, सर्कल भी हमने पढ़ लिया और थ्री के ऑल शेप्स है उनके सभी के बारे में हमने डिस्कस किया है और क्या क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं वो सभी क्वेश्चन मैंने आपको वहाँ पर भी बताए थे कि ये चीजें इंपॉर्टेंट है जो आपको प्रिपेयर करनी है। क्लियर है? I hope आप लोगों ने बढ़िया तरीके से उनकी प्रिपरेशन कर ली होगी। अब हम स्टार्ट करने वाले हैं इसके वैरायटी क्वेश्चंस। तो चलिए वैरायटी क्वेश्चंस पर आते हैं। आफ्टर that हम करेंगे practice questions and so on. Total जो कंप्लीट क्वेश्चन है उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे और आप वहाँ पर देखोगे किस टाइप के क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे गए हैं। तो चलिए फटाफट देखते हैं आज की क्लास का पहला क्वेश्चन। ठीक है, और पहला ही बहुत शानदार क्वेश्चन है, समझना बात में देखना। Two identical circle is of the radius 30 centimetre. ठीक है, समझना, आइडेंटिकल मतलब सेम, समान। ठीक है, और समान कब होते हैं ये आपको पता होना चाहिए। समान कब होते हैं कि जो हम बात करते हैं कॉन्ग्रुएंसी की या सर्वांग समता की बात करते हैं, it means अगर दोनों सर्कल की रेडियस अगर इक्वल हो जाती है, it means वो सर्कल क्या हो जाते हैं, समान हो जाते हैं। ठीक है, intersect each other such, uh, each other such that the circumference of each one passes through the center of the other। बहुत अच्छी लाइन बोली है, इससे आप सारी बातें समझ जाओगे, सारी बातें आपके सामने क्लियर हो जाएगी। फिर बोला कि what is the area of intersecting region. ठीक है, अब देखिए दो समान वृत्त जिनमें से प्रत्येक की त्रिज्या 30 सेंटीमीटर है, जिनमें से प्रत्येक की त्रिज्या 30 सेंटीमीटर। मैं वृत्त बना लेता हूं, ठीक है, हम यहां पर क्या करते हैं, दो वृत्त बना लेते हैं और हम क्या करेंगे इस तरीके से ये इंटरसेक्ट, दोनों समान है भी, कोई बड़ा छोटा हो जाए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना, मैं एडजस्ट कर लेना। ये इसका पॉइंट है, ये इसका पॉइंट है। अब समझना, यानी इस क्वेश्चन में आप पूरा ट्रायंगल आ जाएगा आपका, पूरा सर्कल आ जाएगा, यानी उनके जितने भी कंसेप्ट है सारे कंसेप्ट इसके अंदर यूज हो जाएँगे। ठीक है, और जो ही आप अगर इसका सॉल्यूशन आपने कर लिया तो रियल में आप ऐसे समझोगे कि पूरी मेंसुरेशन ही हमने कर ली हो, इस टाइप की आपको फीलिंग भी आ जाएगी, है ना। अब देखिए इस पॉइंट से और ये कि ये पॉइंट है, दोनों से सर्कल पास हो रहे हैं। ठीक है, दोनों मतलब जो सर्कल है वो एक दूसरे के सेंटर से पास हो रहे हैं। It means ये हो रहा है कि यहाँ से यहाँ तक के डिस्टेंस की बात करूँ या यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस बात करूँ, ये रेडियस are ही हो जाती है। होगी कि नहीं होगी? बिल्कुल होगी। अगर मान लीजिए इस पॉइंट की मैं बात करूँ तो अगर यहाँ से इस पॉइंट को मैं अगर ड्रॉ करूँ, यहाँ से इस पॉइंट को ड्रॉ करूँ, तो एक बात बताओ कि यहाँ पर क्या होगा? आप कहोगे सर ये भी रेडियस are ही हो जाएगी। क्यों?
क्योंकि हम सेंटर पॉइंट से अगर सरकमफ्रेंस पे कोई लाइन ड्रॉ करते हैं तो वो डिस्टेंस, उसकी डायरेक्ट डिस्टेंस आपकी क्या होती है? रेडियस होती है। बोलिए हाँ या ना, क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं आया, है ना? अब चलते हैं आगे। अब इसमें से देखिए कि दोनों जो प्रतिच्छेद कर रही है उनकी रेडियस कितनी है? 30 सेंटीमीटर। फिर कह रहा है उनमें से प्रत्येक की परिधि, ठीक है ये बात हो गई। अब कह रहा है प्रतिच्छेदित क्षेत्र का क्षेत्रफल कितना होगा, जो इंटरसेक्टिंग रीजन है उसका एरिया कितना होगा। अब क्वेश्चन समझना, क्वेश्चन ये आपसे कह रहा है कि ये जो एरिया ना, ये पूरा ये वाला, इसका टोटल आपको एरिया बताना है, इस रीजन का एरिया बताना है जो ओवरलैपिंग रीजन है, ठीक है, जो ओवरलैपिंग रीजन है, एक सर्कल में से दूसरा सर्कल पास हो रहा है, तो ये जो ओवरलैपिंग रीजन है उसका आपको एरिया फाइंड आउट करना है, ठीक है। अब इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपने देखा भाई ये लाइन हो गई, आपने देखा एक ये लाइन हो गई, एक ये लाइन हो गई, ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है और ये भी रेडियस है, है ना। दोनों ये तीनों जो साइड्स है वो सेम हो गई। It means कौन सा सर्कल बन गया, है ना, कौन सा ट्रायंगल बन गया, आपने कहा सर इक्विलेटरल ट्रायंगल बन गया, समबाहु त्रिभुज बन गया। कौन सा त्रिभुज बन गया भाई? समबाहु त्रिभुज बन गया, ठीक है, इक्विलेटरल ट्रायंगल बन गया। तो मेरी बात सुनो यहाँ पर कि जब इक्विलेटरल ट्रायंगल बन गया, इसका मतलब प्रत्येक कोण कितना हो गया, एंगल कितना हो गया, आपने कहा सर 60 डिग्री, है ना। यहाँ पर हर कोण कितना हो गया, आपने कहा सर 60 डिग्री। क्लियर है? अब समझना बात को। अब इस क्वेश्चन को मुझे सोल्व करना है। इस सोल्व करने के लिए अब सेम चीजें नीचे बनेगी, सेम चीज कहाँ आ जाएगी नीचे, यहाँ पर भी वही चीज होगी, सेम वही कहानी, सेम ही, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। लेकिन मैं सिर्फ और सिर्फ एक पार्ट को लेके चलता हूँ। मैं आपको यहाँ पर फिर बता देता हूँ, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। एसएससी ने जब लास्ट जो 2022 में एग्जाम हुए थे, इनिशियल जो अप्रैल में जो एग्जाम हुए थे, I think ये उसी टाइम का है, नहीं उससे ये बाद का दिसंबर का, इससे पहले भी हुए थे, तो उस टाइम सीपीओ में भी बहुत सारे क्वेश्चन इस जो ये जो कंसेप्ट है इस पर क्वेश्चन पूछे थे, और ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ज्योमेट्री में भी यूज आता है और यहाँ पर भी आपका यूज आता है, ठीक है। अब आप समझना इसको। अब हुआ क्या कि मैंने क्या किया कि भाई यहाँ से एक सेक्टर मैंने लिया, क्लियर है, समझना बात को, और इसको इस तरीके से ड्रॉ कर दिया, क्लियर है। एक सेक्टर मैंने यहाँ से यहाँ लिया और उसको इस तरीके से ड्रॉ कर दिया, समझना बात को। इतना एरिया आ गया, मतलब मैंने अगर मैं इसी सेक्टर का अगर एरिया निकालूं तो आप एक बात बताओ, इतना ही एरिया है, क्लियर है, समझना आगे। अगर मान लीजिए मैं दूसरा यहाँ से एक लूँ और दूसरा सेक्टर लूँ, ठीक है, मान लीजिए मैं रेड ले लेता हूँ, ये ये अगर लूँ और यहाँ से अगर मैं इसको ड्रॉ करूँ तो एक ये आ जाएगा, है ना। अब इसके अंदर बताओ, अब ये टोटल पूरा कवर हो गया, इस ऊपर वाले का पूरा एरिया आ गया, लेकिन इसमें आप एक चीज बताओ, एक जो यहाँ पर ये जो बीच का रीजन है, ये जो एरिया है, ये क्या आ रहा है अभी, इसके बीच वाला जो एरिया है ये क्या आ रहा है, दो बार आ रहा है, है ना। एक पहले वाले में भी आ गया, एक जब दूसरा सेक्टर लिया तो उसमें भी ये ट्रायंगल आ गया। अब हमें क्या करना होगा, इस ट्रायंगल को एक बार आप इसमें से हटा दो, है ना। इस ट्रायंगल को हम यहाँ से क्या कर देते हैं, हटा देते हैं। तो इसके लिए हमें करना क्या होगा, अब कहानी समझ में आ गई होगी आप लोगों को, अब कोई समस्या नहीं है, आपको हर बात समझ में आ गई होगी कि हमें क्या करना होगा। एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बन रहा है, इसमें से हमें दो सेक्टर लेने, हर सेक्टर 60 डिग्री एंगल का है, दोनों सेक्टर लेंगे तो कुछ ओवरलैपिंग फिर रीजन बनेगा, वो एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बनेगा। हमें क्या करना है, इसमें से एक जो दोनों सेक्टर है, यानी मैं कह सकता हूँ area of both sector, both sector, दोनों सेक्टर का एरिया। अच्छा किसमें, समझना बात, किसमें, तो मैं मान लीजिए इसको मैं बोल दूँ ए पॉइंट बोल दूँ, ए बी सी, है ना, इन एबीसी रीजन, ठीक है, एबीसी रीजन, मैं रीजन बोल रहा हूँ, हो सकता है बुक में आपको और सॉल्यूशन अदर टाइप का सॉल्यूशन मिल जाए, ठीक है। अब यहाँ पर देखना, इसमें क्या होगा कि आपने देखा सर दो ही है, एक में 60 डिग्री का बन रहा है 60 डिग्री, अपॉन कितना आ जाएगा, आपने कहा सर 360 डिग्री इंटू कितना आ जाएगा, दोनों है ना तो दोनों का लेना पड़ेगा, दोनों को हम मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। इंटू कितना हो गया, आपने कहा सर पाई आर स्क्वायर, मैं एक बार पाई आर स्क्वायर ले रहा हूँ, आर नहीं रख रहा, माइनस कितना होगा, ठीक है, या आप ऐसे कर लो, अब ये कितना हो गया भाई टोटल, हम ये काउंट कर लो, ये ऐसा एक दो ऊपर आएँगे दो ही नीचे आएँगे, ठीक है, दो ऊपर आएँगे दो नीचे आएँगे, समझना बात को। तो इसका मतलब क्या हो गया, सेम ऐसा ही अगर मान लो यहाँ पर मैं लूँ तो ये बन जाएगा आपका area of both sector in in ABCD ले लूँ, इन ए बी डी रीजन, किसमें, ए बी डी रीजन। अब ए बी डी रीजन में कितना होगा, आपको सर ये भी कितना हो जाएगा, आपको सर ये हो जाएगा हमारा, व्हाइट पेन ले लेते हैं, हमने देखा ये हो गया two into sixty multiply by divided by three sixty then multiply by pi r square. Clear है, कोई समस्या यहाँ तक कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। तो आपने देखा ये हमारे पास में आ गया टोटल, इसमें से क्या घटाना है, अब देखिए शेडेड रीजन का एरिया जो हमें चाहिए है ना, किसका, इंटरसेक्टिंग रीजन का एरिया अगर आपको निकालना है तो अब आप यहाँ पर क्या करोगे, आपने कहा सर ये हो गया हमारे पास में आ, दोनों कितने हो गए? ये टोटल कितना हो जाएगा आपका? चार हो जाएगा ना? तो चार इंटू सिक्सटी अपॉन कितना होगा? Three sixty multiply by pi r square minus अब यहाँ पर हम एक ट्राइंगल का हटा रहे थे, यहाँ पर एक दूसरा ट्राइंगल है, दो ट्राइंगल का हटाएँगे। एक का एरिया रूट तीन बटे चार, रूट तीन बटे चार, ए स्क्वायर है वो क्या हो जाएगा? आर स्क्वायर हो जाएगा, समझिए बात को। यहाँ पर जो ट्राइंगल है उसका एरिया अगर निकालूं तो इसकी भुजा कितनी है वो आर बन जाएगी, इसकी ए है वो कितनी बन जाएगी? आर बन जाएगी। ओके, चलिए यहाँ से हमने देखा इसमें कि भाई इससे कैंसिल आउट करूँ तो सिक्स टाइम्स, यानी ये आ जाएगा आपका टोटल आपका टू वाई थ्री टाइम्स, यही आ रहा है ना, 240 और नीचे कितना आ गया थ्री। क्लियर है? यहाँ से देखा तो ये कितना आ गया आपका टू आ गया। ठीक है, इसमें से आपका आर स्क्वायर कॉमन आ रहा है। अगर मान लीजिए मैं आर स्क्वायर कॉमन ले लूँ तो मेरे पास अंदर क्या बचेगा आपको sir two pi by three minus root three by two, यही तो बचेगा। अब ये मेरे पास में बचेगा। क्लियर है? और ये चाहो तो आप डायरेक्ट याद कर सकते हैं अगर इस टाइप का कोई क्वेश्चन आ जाए तो। ठीक है, अब देखिए, अब इसमें आर की वैल्यू पुट कर देते हैं तो एरिया कितना बन जाएगा, आर की वैल्यू आप पुट करोगे तो आप यहाँ पर देखोगे 30 का अगर मैं स्क्वायर कर दूँ, अंदर एज it is ये चीजें पड़ी है, root three by two. Clear. अब इसके बाद में हमने देखा इसका अगर मैं स्क्वायर कर दूँ तो ये वैल्यू कितनी हो गई आपका 900 अंदर मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये टोटल कितना बन जाएगा 600 पाई माइनस 900 कितना होगा साढ़े चार सौ रूट तीन, ये एरिया आ जाएगा फाइनली। तो देखिए कोई ऑप्शन मैच हो रहा है क्या, है ना, तो हमने देखा डी ऑप्शन मैच हो रहा है तो डी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन ठीक है, हम मानते हैं थोड़ा सा कैलकुलेटिव है, है ना, लेकिन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अगर आपकी प्रैक्टिस हुई होती, आपने पहले अगर प्रैक्टिस ये कर रखी होती और आपके एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आया होता तो डायरेक्ट आप ये वैल्यू रखते और आपके माइंड में क्लियर होता और आप विद इन वन मिनट इसका आंसर निकाल पाते। ठीक है, देख लो फटाफट। देखिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें आपको क्या बोला गया है, if the length of a certain rectangle is decreased by 4 centimeter and the width is increased by 2 centimeter, it would result in a square in a square of the same area. What is the perimeter of the original rectangle? What is the perimeter of original rectangle? यानी क्या कह रहा है, यदि किसी आयत की लंबाई 4 सेंटीमीटर कम कर दी जाती है और चौड़ाई 2 सेंटीमीटर बढ़ा दी जाती है। मान लीजिए ये आपका एक रेक्टेंगल है, जिसमें लेंथ आपकी L है। पहले मान लीजिए इसका एरिया कितना था? L into B अब क्या करते हो? L minus four कर दो और B plus two कर दो। ऐसा अगर आप कर देते हो तो कह रहा है उतने ही क्षेत्रफल का, है ना? क्या कह रहा है? उतने ही क्षेत्रफल का, यानी सेम एरिया का एक स्क्वायर बन जाता है, यानी एरिया किसके बराबर हो जाता है? पहले वाले प्रीवियस यानी एलबी के बराबर हो जाता है। ठीक है? तो बताइए मूल आयत का यानी ओरिजिनल रेक्टेंगल है, उसका पेरीमीटर क्या होगा? यह आपको फाइंड आउट करना है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। सिंपल सा कैसे फाइंड आउट करोगे? बताओ भाई फटाफट, है ना? आपने देखा कि पहले वाला हमारा L plus B था। अब अगर मान लो ये ऐसा कुछ कर दूँ तो ये हमारा क्या बन जाता है? सेम एरिया वाला सेम एरिया वाला एक स्क्वायर बन जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि भाई स्क्वायर में तो भुजाएँ बराबर होती है है ना? इसलिए जो साइड्स इक्वल होती है L minus four equals to B plus two हो जाएगा। It means L minus B equals to कितना हो जाएगा? Six L minus B equals to कितना हो जाएगा? सिक्स हो जाएगा। क्लियर है? समझ में आ रही है बात? ठीक है? उसके बाद में आपसे क्या बोल रहा है कि बताइए, अब मान लीजिए कि भाई ये जब इसने किया है, भाई ये पहले वाला एरिया था, अब ऐसा कुछ करने पर एक सेम एरिया का स्क्वायर बन जाता है। अब इस स्क्वायर का एरिया, मान लीजिए स्क्वायर बन रहा है, इसकी भुजा है वो आपकी साइड है वो कितनी है, ए है। अब ऐसा कुछ करने पर इसका और इसका एरिया सेम हो रहा है, इसका यानी पहले वाले का मतलब जो इसका एरिया ना, स्क्वायर का एरिया, इस वैसे तो देखो अब ऐसा कुछ करूँ तो इन दोनों का एरिया सेम हो जाएगा, ये बन गया। अब इसका एरिया इसके साथ में क्या हो रहा है, सेम हो रहा है। अब इसका एरिया क्या होगा, जो इसका एरिया है, है ना, तो इसका मतलब ये हुआ कि L minus four multiply by B plus two जितना आएगा वो एल बी के क्या होगा, बराबर होगा। समझना, अगर ये कुछ होने पर सेम एक मतलब एरिया वाला एक स्क्वायर बन जाता है जिसका एरिया इसके बराबर है, तो इसका क्या है, वो इसके बराबर है, सेम ही तो चीज है, तो हमने क्या कर दिया, बराबर कर दिया। अब यहां पर देखिए कितना हो गया, L B minus four B minus के एट, एंड ये कितना हो जाएगा आपका टोटल वैल्यू, ये एल बी हो गया प्लस का टू एल इक्वल्स टू क्या हो गया, एल बी, एल बी से एल बी आपका कैंसिल आउट, ठीक है, तो ये हो गया two L minus four B equals to eight. मैं कॉमन ले लूं तो L minus two B equals to क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। एक ये मेरे पास में आ गया। यहां से मैं क्या करता हूं कि मेरे पास में L minus B equals to six है ही, दूसरा L minus two B equals to मेरे पास में कितना है, फोर।
मैं यहाँ से साइन इंटरचेंज करता हूँ, इक्वेशन आपस में क्या करता हूँ, हटा देता हूँ, सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ इनको, ये प्लस ये माइनस, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो b इक्वल्स टू कितना हो गया टू। जब b इक्वल्स टू टू है तो l इक्वल्स टू कितना आ गया, एट आ गया मेरे भाई, ठीक है। तो यहाँ से पूछा कि मूल आयत का परिमाप बताइए, तो जब हम पेरीमीटर निकालेंगे इसका, तो पेरीमीटर आप लोगों को पता है टू एल प्लस बी होता है, twice of L plus B, तो P equals to two L plus B कितना होगा, टू प्लस एट, यानी टोटल वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी दस और ये दो कितना हो जाएगा बीस, तो twenty is the right answer, ठीक है। वैसे भी आप ध्यान में रख सकते हैं कि डायरेक्ट मैं यहाँ पर क्या करता हूं, इनमें से इसको आधा कर देता हूं, तो ये कितना हो गया आपका टेन, और टेन दोनों में कुछ इस तरीके से डिफरेंस लूं तो दो और आठ दोनों में डिफरेंस भी कितना आ रहा है, छह आ रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि भाई इसमें से अगर मैं चार कम कर दूं तो ये चार बन जाएगा, इसमें दो जोड़ दूं तो चार बन जाएगा, तो स्क्वायर बन गया ना ये, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ध्यान में रखना है। चार का स्क्वायर कितना हुआ सोलह, आठ इंटू दो कितना होता है सोलह। इस चीज का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। क्लियर है? देख लो फटाफट, देखो इसको। ओके चलते हैं। अब इसको आप डायरेक्ट भी कर सकते थे, कैसे देखना आप, जैसे चौबीस है, है ना, तो ये पंद्रह तो होगा नहीं, क्यों नहीं होगा? मैं दो से अगर इसको डिवाइड करूं पॉइंटों में संख्या चली जाएगी, फिर बाद में मैच ऐसे ही नहीं हो पाएगा। इसको दो से करूं तो ये फाइव आ जाएगा, तो ये तो दोनों हो ही नहीं सकते। चौबीस की बात करूं तो चौबीस को मैं इस तरीके से कंसिडर कर सकता हूं। अगर मैं इस ऑप्शन की अगर मैं बात करूं, ट्वेंटी फोर मैंने लिया, ट्वेंटी फोर को मैं पहले हाफ करूं, ट्वेंटी फोर को मैं पहले हाफ करूं, कितना हो गया L plus B, L plus B बराबर बारह आ गया। अब डिफरेंस लेना पड़ेगा तो तीन और एक नौ हो जाएगा, कितना हो जाएगा तीन और एक नौ, तीन एक तीन हो जाएगा, एक थ्री एंड एक नाइन हो गया। दोनों में डिफरेंस कितना होना चाहिए छह। क्लियर है, समझ में आ रही बात? अगर मान लीजिए मैं इसमें से चार घटा दूं, पांच आएगा, इसमें दो जोड़ दूं कितना हो गया पांच हो गया, फाइव हो गया। अब ये होगी एक स्क्वायर की साइड हो गई, इसका एरिया कितना हुआ तो फाइव की स्क्वायर कितना हुआ ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव हो गया। तो इसका भी एरिया ट्वेंटी फाइव होना चाहिए, लेकिन थ्री इंटू नाइन कितना आ रहा है ट्वेंटी सेवन। इसका मतलब हम ये हमारा आंसर नहीं होगा। तो हम इस क्वेश्चन को डायरेक्ट कर सकते थे, ठीक है। तो अभी मैंने आपको बेसिक मेथड बताया और आप डायरेक्ट अप्रोच से भी इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बोला क्या है, the external diameter of an iron pipe is 20 centimeter and its length 12 centimeter. If the thickness of the pipe is 1 centimeter, बस हमें पता चल गया होलो सिलेंडर की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? होलो सिलेंडर की। क्लियर है? यहां पर देखिए बोला क्या है? ये बोला है कि भाई एक्सटर्नल डाया कितनी है? 20 centimetre. External dia, it means external radius would be 10 centimetre. Internal radius, तो आपने देखा थिकनेस एक सेंटीमीटर है, थिकनेस आपकी क्या होती है? आर माइनस आर, ये एक सेंटीमीटर है, ठीक है। तो इंटरनल रेडियस आपकी कितनी हो जाएगी? तो इंटरनल यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस होती है जो कि 9 सेंटीमीटर हो जाएगी। 10 सेंटीमीटर में से एक घटा दोगे तो कितनी हो जाएगी? 9 सेंटीमीटर। क्लियर है? उसके बाद में देखो आप क्या बोला है, बोला है find the surface area of the pipe correct to two place of the decimal. ये तो ऐसा ही है, लोहे की पाइप का बाहरी व्यास 20 सेंटीमीटर है तो बाहरी त्रिज्या कितनी होगी? 10 सेंटीमीटर हो जाएगी, 10 सेंटीमीटर हो जाएगा। क्लियर है? उसके बाद में इसकी लंबाई 12 सेंटीमीटर है, इसकी लेंथ है वो कितनी है? 12 सेंटीमीटर, तो हाइट कितनी है आपकी? 12 सेंटीमीटर। ठीक है, आपसे बोला है पाइप का पृष्ठीय क्षेत्रफल फाइंड आउट करना है, इसका जो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो फाइंड आउट करना है, यानी यूँ कह सकते हो total surface area of cylinder. ठीक है, टोटल सरफेस एरिया के लिए मैं बेस के एरिया की अगर बात करूँ तो इसका एरिया कितना होता है आपको सर ये दो बार आ जाएगा बेस का। वैसे तो क्या होता है pi R square minus R square होगा, लेकिन अगर टोटल में अगर मैं इसको काउंट करता हूँ तो टोटल एरिया अगर मैं फाइंड आउट करूँ तो टोटल एरिया कितना होता है? टू पाई आर एच। ठीक है, लेकिन ये आपका होलो है तो two pi R plus R into H plus two pi R square minus R square, ये हो जाएगा। क्या हो जाएगा? R square minus R square. ठीक है, ऊपर और नीचे का ये भी हम कंसिडर करेंगे। फिर उसके बाद मैंने क्या किया, इसको और मैं थोड़ा सिंप्लीफाई करता हूँ, तो इसमें से मैं टू पाई और आर प्लस आर कॉमन लेता हूँ इतना। इसमें भी क्या होता है, इसमें दो चीजें होंगी, एक तो होगा आर प्लस आर, एक क्या होगा आर माइनस आर. ठीक है, दोनों होंगे। क्लियर है? तो मैंने क्या किया, टू पाई ये कॉमन लिया तो एच प्लस इसमें से क्या आ जाएगा, आर माइनस आर, ये आ जाएगा। अब ये फॉर्मूला आपको मिला, कहीं भी लिखा मिल सकता है, आप इसमें डायरेक्ट वैल्यू रखिए और आंसर निकालिए फटाफट। ठीक है, यहाँ पर पाई के बारे में कुछ बोला है कि बिल्कुल कह रहा है बाईस बटे सात लेना है, तो two into twenty two upon seven, ये कितना हो जाएगा आर प्लस आर, तो दस और नौ कितना हो गया आपका टेन प्लस नाइन, ये हाइट कितनी है ट्वेल्व सेंटीमीटर प्लस ये हो जाएगा टेन, ये थिकनेस की बात हो रही है, ये कितना हो जाएगा टेन माइनस नाइन, तो ये बन जाएगा हमारे पास में two multiply by twenty two upon seven multiply by nineteen then multiply one, ये ये कितना हो जाएगा थर्टीन हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन।
ऑप्शन में यहाँ हम देखते हैं तो हम देखा काफ़ी गैप दिख रहा है ऑप्शन में, यानी आपको लगभग 100 या आप ऐसे देख सकते हैं 100 या 90 है ना, तो इनके बीच में काफ़ी मतलब एक गैप दिख रहा है, ठीक है। तो हम इसको अगर अप्रोक्सीमेशन से भी करें तो हम देख सकते हैं कि अगर मैं मान लो इसको 14 ले लूँ, है ना, तो फिर बाद में यहाँ पर भी कुछ मल्टीपल में 100 में ही आ रही है, तो फिर बाद में वही हो जाएगा पॉइंट, यहाँ पर लफड़ा हो सकता है। चलो हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं इसको ना, ये बन जाएगा आपका टोटल ये 19 और ये हो जाएगा आपका 57 एंड 190, तो ये हो गया 247, 247 एंड मल्टीप्लाई बाई 2, है ना, तो ये कितना बन जाएगा भाई 247 एंड मल्टीप्लाई बाई 2, तो ये आपका हो जाएगा 494, है ना, ये हो जाएगा 494 मल्टीप्लाई बाई 22 then divided by 7, है ना। और इसको अगर हम करें, सोल्व करें, तो ये पता चलता है ये आपको हो जाएगा 8 और 8 एंड 9 और फिर आ जाएगा आपका 0, यही होगा ना, ठीक है, क्लियर है। फिर हम करते हैं 9 8 एंड 8, पता चलता है कि ये वैल्यू आपकी आ जाती है 0 और ये हो जाता है 6 8 और ये हो जाता है 10, यानी 10 8 6 0, ठीक है। ये वैल्यू कितनी आ जाती है 10 8 6 0 अपॉन कितना आ जाता है 7। अब भाई डिवाइड करके देखो एग्जैक्ट ही वैल्यू आ जाएगी। हमने जब डिवाइड किया तो पता चला 1 3 8 38 यानी 5 टाइम्स, तो भाई ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी आप दे लो, डिवाइड कर ही लो, अब इतनी दूर आ ही गए तो, तो ये हो गया। फिर अगेन 5 आ रहा है क्या, ठीक है, है ना, तो 1 और फिर बाद में ये कितना हो जाएगा आपका लगभग 1, क्लियर है। तो ये वैल्यू आपकी यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है, भाई नियर अबाउट ये वैल्यू आ जाती है। तो हमने ये देखा भी हमारे पास में बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। क्वेश्चन कैलकुलेटिव है, यानी जो एग्जामिनर है वो चाहता है कि आप लास्ट पॉइंट तक या लास्ट मोमेंट तक क्वेश्चन को सॉल्व करो, एंजॉय करो कि ऑप्शन में भी मैच नहीं होने दे रहा। चलिए ये क्वेश्चन और देख लेते हैं। इसमें आपको क्या दिया है, how many meters of the 2 meter wide cloth will be required to make a conical tent with the diameter of the base as 14 meter and the slant height as 9 meter to ignore wastage. 14 metre के आधार, आधार व्यास, 14 मीटर के आधार व्यास और 9 मीटर की तिर्यक ऊंचाई, स्लेंट हाइट। क्लियर है समझना, आधार व्यास मतलब बेस, बेस की बात हो रही है, बेस डायमीटर। तो आपको यह बोला गया है कि ये इसकी बेस डायमीटर है, ठीक है, ये इसकी बेस डायमीटर। इसका मतलब यहां पर हमारी रेडियस कितनी हो जाती है, त्रिज्या कितनी हो जाती है आपको sir 7 metre. Slant height it means L की बात हो रही है, एल कितना है भाई 9 मीटर, तिर्यक ऊंचाई, समझना। तो शंक्वाकार टेंट को बनाने के लिए 2 मीटर की चौड़ाई वाले कितने मीटर कपड़े की आवश्यकता होगी। अब सोचिए कपड़ा तो ऐसा होगा ना, इस टाइप का कपड़ा जो दो मीटर चौड़ा है, लंबाई उसकी क्या एल, इसको आप यूँ लपेटोगे बाहर तो ये कहाँ पर आएगा? तिर्यक पृष्ठ पर। किस पर आएगा? इसकी जो ट्रांसवर्सल जो सरफेस है उसी पर ये लगेगा बाहर, है ना, यहाँ पर लगेगा इसके कर्व्ड सरफेस एरिया पर, है ना। तो हमने देखो कर्व्ड सरफेस एरिया निकालना है, तो एरिया सबसे पहले हमें निकालना पड़ेगा एरिया। अब सोचिए ये कपड़ा जब इस पर लगाया जा रहा है तो यहाँ का एरिया और ये एरिया बराबर ही तो हुआ ना, तो दोनों को मैं बराबर कर देता हूँ। मैं कहूँगा कि भाई वैसे तो एरिया इसका कितना होता है, पाई आर एल, ठीक है, तो यानी बाईस बटे सात यानी twenty two upon seven, then multiply by seven and multiply by nine equals to कितना हो जाएगा टू इंटू एल, ठीक है। यहाँ से मैं कैंसिल आउट सात से सात का इसको कैंसिल आउट करके कितना हो गया इलेवन, ये हो गया एल इक्वल्स टू कितना हो गया 99, कितना हो गया भाई 99, L equals to 99 metre. Clear है। अब कह रहा है कि बताइए आ, कितना कह रहा है, ठीक है, यही पूछा है कितने आ, मीटर कपड़े की आवश्यकता होगी, 99 metre is the right answer. अगर खर्चा दिया होता तो हमें रुपए से और मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करना पड़ता। क्लियर है। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बोला है कि the minute hand of a clock is 20 centimetre long, find the area on the face of the cloth swept by the minutes hand between 8 am to 8:45 am। समझना, आठ बजे से आठ बज के पैंतालीस मिनट, आठ बजे से ये आपका मिनट हैंड की बात करें, जब आठ बजेंगे ये सिक्स है, ये आपका सेवन और ये आपका कितना है एट है और यहां पर कितना है नाइन। तो आठ बजे से ये आपकी पहले आठ बजे यहां होगा, ठीक है, आठ बजे से लेकर आठ पैंतालीस है ना, एट फोर्टी फाइव, इसका मतलब ये यहां से मूव होके ये यहां पर आ जाएगी सुई। कितना मूवमेंट हुआ है तो आपको ये पता रखना होगा कि एक मिनट में, एक मिनट में मिनट की सुई छह डिग्री यानी सिक्स डिग्री का मूव करती है। कितने डिग्री का एंगल बनाती है? सिक्स डिग्री। इसका मतलब टोटल एंगल कितना बन जाएगा 45 minute, then multiply by six, then it will be 270 degree. कितने डिग्री बन जाएगा भाई? दो सौ सत्तर डिग्री आपका बन जाएगा। इसमें 270 डिग्री बन गया तो एक सेक्टर ही तो बन गया ना ये। तो पूछ रहा है तो घड़ी के द्वारा घूमेंगे, घड़ी के पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो भाई फाइंड आउट करो area, find the area on the face of the clock swept by the minute hand between this time to this time. तो हमने ये देखा कि भाई यहां पर कितना बनेगा, टोटल एरिया कितना होगा, तो हमने देखा 270 अपॉन कितना होगा 360।
Multiply by pi by seven, ठीक है, then multiply by R. R कितनी है, घड़ी की मिनट सुई है वो 20 सेंटीमीटर लंबी है, 20। तो यहाँ पर देखिए कितना हो जाएगा, हमने कहा सर ये 3 हो जाएगा, ये 4 हो जाएगा, और कैंसिल आउट करो तो सर ये 11 हो जाएगा, ये आपका 10 हो जाएगा। तो हमारे पास में जो वैल्यू आ जाती है वो टोटल वैल्यू कितनी आ जाती है भाई, है ना, देख लीजिए फटाफट देख लीजिए भाई कितना आ रहा है। तो ये हमारे पास में कितना हो गया, हम इसको 4 से करेंगे ना तो ये तो कैंसिल आउट हो गया, ये 11 आ गया, ये आपका 10 आ गया। क्लियर है? तो ये कह रहा है कि घड़ी की मिनट की सुई 20 सेंटीमीटर लंबी है, उतने से इतने के बीच में। तो हमने कर दिया भाई 270 अपन कर दिया 360 पाई आर स्क्वायर, तो भाई एक और आएगा, ठीक है, हमने भूल ही गए, एक और आएगा। तो हमारे पास में यहाँ पर कितना है 33 एंड 2 कितना हो गया 66, डबल जीरो अपन कितना हो जाएगा 7। ये हमारा एरिया आ जाएगा। एरिया है क्या ऐसा, छियासठ सौ, बिल्कुल सही है। ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन इजी था, सिंपल सा क्वेश्चन है, बस ऐसे ही नॉर्मली इस क्वेश्चन को पूछ लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Water is flowing through a cylindrical canal with an internal diameter of 7 meter at the speed of 18 kilometer per hour. Find the volume of the water flowing through the canal is in 30 minutes. ठीक है, कह रहा है सात मीटर, सात मीटर आंतरिक व्यास वाली एक ठोस बेलनाकार नहर में से पानी के बहाव की गति इतनी है, ठीक है, इसके माध्यम से 30 मिनट में बहने वाले पानी का आयतन ज्ञात कीजिए, पाई का मान इतना लीजिए, ठीक है। हम क्या करते हैं, एक पाइप लिया, ये देखिए पाइप, इस नहर में पानी जो फ्लो हो रहा है वो पानी, इसकी स्पीड कितने, 18 kilometre per hour, 18 kilometre per hour. इसका मतलब इसकी जो हाइट है हम 18 किलोमीटर मान लेंगे, 18 किलोमीटर मतलब 18,000 मीटर मान लेंगे। और इसकी रेडियस है ये, ये जो रेडियस है वो मान लेंगे seven by two metre. Clear है? फिर कह रहा है कि बताइए अब एक्चुअल में क्या होगा, ये एक बेलन बन, बन गया, एक सिलेंडर बन गया और इसके अंदर इतना पानी है जो एक घंटे में भरा जा सकता है। इसका वॉल्यूम है वो पानी को इंडिकेट कर रहा है जो एक घंटे में भरा जा सकता है, ठीक है। तो हमने क्या किया भाई, यहाँ पर वॉल्यूम इसको फाइंड आउट करते हैं। चलिए हम यहाँ पर वॉल्यूम देखते हैं, वॉल्यूम कितना होगा, ये होता है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है, पर घंटे में, यानी एक घंटे में आने वाला पानी होगा इसमें। वॉल्यूम का मतलब एक घंटे में आने वाला पानी, ठीक है, यानी वाटर इन वन आवर।
ठीक है? क्योंकि पर घंटे ना, अगर मिनट होता तो पर मिनट होता ये। क्लियर है? अब हमने देखा ये 22 टू अपॉन सेवन इंटू are कितना है? Seven by two into seven by two. ठीक है? एच कितना है? एट्टीन थाउज़ेंड ठीक है? यहाँ से हम कुछ चीज़ें कैंसिल आउट कर दें। सेवन से सेवन गया, टू से ये आपका कितना हो गया? इलेवन हो गया। यहाँ टू से अगर मैं कैंसिल आउट करूँ तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी? नाइन और फिर ट्रिपल ज़ीरो। ये हो जाएगा seventy seven into nine thousand. ठीक है? अब यहाँ पर देखिए, ये वैल्यू हमारे पास में कितनी हो जाती है? तो ये हो जाता है नौ सात तिरसठ छः, फिर नौ सात तिरसठ और छः कितना हो गया? सिक्सटी नाइन, फिर ट्रिपल ज़ीरो। अब ये एक्चुअली में पानी है मीटर क्यूब और कितने में? एक घंटे में। ठीक है? इसको अगर मुझे पानी को आधी घंटे में कन्वर्ट करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा? इन हाफ़ एन आवर, या मैं यूँ कह सकता इन थर्टी मिनट। ठीक है? इसके लिए वॉल्यूम को मुझे क्या करना पड़ेगा? इसको क्या करना पड़ेगा? Six nine three triple zero, तो इसको दो से डिवाइड करना पड़ेगा। तो ये हो गया थ्री और यहाँ हो जाएगा आपका फोर। ठीक है? तो थ्री फोर वाला एक ही ऑप्शन है आपका करेक्ट हो जाएगा। टू से दिया थ्री, ये हो जाएगा फोर, फिर आ जाएगा आपका सिक्स, फिर आ जाएगा फाइव, फिर आ जाएगा डबल ज़ीरो। तो इसका मतलब डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट आंसर हो गया अभी? डी ऑप्शन। क्लियर है? समझ में आ गई बात? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। बोला है if the sum of the diagonals of a rhombus is L and the perimeter is four P, find the area of the rhombus. यानी एक चतुर्भुज, चतुर्भुज नहीं है, हिंदी मीडियम वाले ध्यान रखें, एक सम चतुर्भुज की बात हो रही है। किसकी? रोम्बस। रोम्बस बोला ना, सम चतुर्भुज, ठीक है। और यहाँ भी रोम्बस बोला है तो इसका मतलब बात किसकी हो रही है? सम चतुर्भुज की बात हो रही है, ठीक है। हिंदी में थोड़ा सा मिसप्रिंट है, ध्यान रखना बस। बोला है कि भाई if the sum of the diagonals of rhombus is L and the perimeter is 4p, तो find the area of the rhombus. इसका मतलब रोम्बस के बारे में हम तो जानते हैं, क्या जानते हैं कि रोम्बस का जो एरिया है और उसके जो डायगोनल है उसके बारे में भली भांति जानते हैं। दो तीन बातें। एरिया होता है one by two D one into D two, ठीक है। और इसका जो पेरीमीटर है वो कितना होता है? फोर ए होता है। ये पेरीमीटर जो है वो कितना होता है? फोर पेरीमीटर। क्लियर? ये आपका ए है। उसके बाद में हम बात करते हैं कि एक रिलेशन होता है D one square plus D two square equals to क्या होता है? फोर ए स्क्वायर। ये भी एक रिलेशन होता है। क्लियर है? इन चीजों के बारे में अब ध्यान रखना। अब जो कहा है उसके अकॉर्डिंग करते हैं कि डायगोनल का जो योग है दोनों डायगोनल का D1 और D2 कितना है? L। Perimeter कितना बोला है? तो पेरीमीटर मेरे भाई एक चीज तो हमें ये मिल गई। दूसरा ये पेरीमीटर कह रहा है कि इसका जो पेरीमीटर है वो कितना है? वैसे तो कितना होता है? फोर ए होता है। इधर इसने कितना बताया? फोर पी। इसका मतलब ये हुआ कि जो ए की वैल्यू है वो कितनी मिल गई? पी मिल गई। ठीक है? क्लियर है? बात समझ में आई? चलो आगे चलते हैं। अब आपसे पूछा कि उसका क्षेत्रफल बताइए। अब क्षेत्रफल के लिए मुझे D1 one into D to चाहिए। D1 one into D two इसके लिए मैं क्या करता हूँ? इसका स्क्वायर करता हूँ। इसका वर्ग करता हूँ या इसका क्या करता हूँ? स्क्वायर करता हूँ। ठीक है? स्क्वायर करने पर बोला कि D1 square plus D2 square यानी ये हो जाएगा D1 plus D2 का होल स्क्वायर। ठीक है? तो ये हो जाएगा इसका अगर मैं D1 D1 plus D2 का होल स्क्वायर करूँ तो ये हो जाएगा टू D1 D2 उसके बाद में हमने देखा कि भाई नॉर्मली हमने इसका स्क्वायर किया है two D one D two. अब आप एक चीज देखिए कि मुझे यहाँ पर D1 plus D two का वैल्यू दी है, इसका स्क्वायर किया, ये दोनों पर स्क्वायर है, इसकी वैल्यू है और इसकी भी वैल्यू है, तो D1 D2 रख दूँ तो एल स्क्वायर इक्वल्स टू इसकी वैल्यू कितनी है, तो आप कहोगे सर फोर पी स्क्वायर हो जाएगा, फोर ए स्क्वायर था ना, इसकी जगह मैं अगर पुट कर दूँ तो D1 square plus D two square equals to क्या हो जाएगा, फोर पी स्क्वायर। ठीक है, अगेन क्या है, two D one and D two. तो मैं क्या करता हूं, इसको इधर लाता हूं, तो D one into D two equals to मेरे पास में क्या बन जाएगा, L square minus four P square upon क्या हो जाएगा, टू। ये वैल्यू बन जाएगी। अब मुझे निकालना है एरिया, एक बटा दो D one into D two, D one into D two कितना है, L square minus four P square upon कितना आ जाएगा, फोर। ये एरिया आ गया, क्लियर है, ये एरिया आ गया। ये कहां दिख रहा है आपको, तो फोर तो सभी में दिख रहा है, इसमें नहीं है, थ्री तो होगा ही नहीं, लेना देना ही नहीं है कहीं, ठीक है, पी का भी नहीं है, बस दोनों में से कोई होगा, है ना, तो ये हो जाएगा बी ऑप्शन। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा B, B option. B option आपका करेक्ट आंसर है। क्लियर है, समझ में आ रही बात? अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। इसको देखिए, इसमें आपको क्या दे रखा है, दिया क्या है, the area of a trapezium shaped field is 1785 square feet, the distance between the two parallel sides is 35 feet and the one of the parallel side is 42 feet long. What is the length of the other parallel side? यानी समलंब आकार के मैदान का क्षेत्रफल सत्रह सौ पिचासी सेंटीमीटर, फुट स्क्वायर है। यदि इसकी समांतर भुजाओं के बीच की दूरी कितनी है, आपकी कितनी दी हुई है, 35, और कह रहे हैं समांतर भुजाओं में से एक की लंबाई 42 है तो दूसरी की लंबाई कितनी है। ये इस टाइप की बात करें ट्रेपेजियम की।
ठीक है, अब कह क्या रहा है उसमें से देखना। आपसे बोला कि इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो कितनी दे रखी है, तो डिस्टेंस इसने एच कितना दिया हुआ है 35, एरिया इसने दे रखा है, एक समांतर भुजा कितनी दी है 42 सेंटीमीटर, दूसरी आपको फाइंड आउट करनी है। तो मैं इसको ए मान लेता हूं, इसको बी मान लेता हूं। ठीक है, अब चलते हैं एरिया क्या निकालते हैं। एरिया क्या होता है, half sum of parallel sides and distance between them. कौन सी डिस्टेंस, परपेंडिकुलर डिस्टेंस। ये हो जाएगा हाफ, दोनों को मैं जोड़ूं तो ए प्लस, मान लीजिए कोई भी वैल्यू रख दूं कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, मान लो मैंने एक्स रख दिया इसको, तो मैं यहां पर बोल दूं x plus forty two then multiply by thirty five, ये कितना हो जाएगा 1785 एरिया है। अब यहां पर देखो, ये अगर 7 से कैंसिल आउट हो रहा है क्या, या 35 से अगर कैंसिल आउट हो रहा है तो 35 से कर देते हैं इसको, है ना। तो हमने देखा ये आपका 35 से भी कैंसिल आउट हो रहा है। कैसे, 35 से इसको करेंगे तो ये होता है आपका कितने टाइम्स हो जाएगा, तो हमने देखा ये अगर 4 टाइम्स करूं तो 140 होगा, 140, फिफ्थ टाइम्स करूं तो ये 175 होगा, तो फिफ्थ टाइम्स फिर आ जाएगा 1, ये तो कैंसिल आउट। तो यहां से अगर वैल्यू निकालूं तो x plus forty two की वैल्यू कितनी आ जाएगी 102, तो x का मान कितना आ जाएगा, आपने देखा सर 60, x का मान कितना है 60, तो अदर साइड है वो कितनी है 60 फीट। ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा भाई, ए ऑप्शन। क्लियर है, समझ रहे हो। देखिए ABCD is a regular hexagon, side of the hexagon is 36 centimeter. What is the area of the triangle ABC? पूछा ABCDEF एक समषटभुज है, ABCD एक समषटभुज है। ठीक है, मैं यहां से बोल देता हूं A B C D E और F। तो कह रहा है कि बताइए इसकी भुजा अगर 36 सेंटीमीटर है तो भाई आपको ABC का एरिया क्या होगा, ये एरिया निकालना है आपको। क्लियर है, ठीक है, ये वाला एरिया आपको फाइंड आउट करना है। आप क्या करोगे, आपको पता है कि भाई इस एरिया को मैं फाइंड आउट करूं, मान लीजिए यहां पर पॉइंट है, मैं इनको मिला दूं, इसको मिला दूं, इसको भी अपने क्या करते हैं मिला देते हैं, उस बीच में नहीं आ रहा ये, ऐसे मिला देते हैं। ठीक है, पूछ किसका रहा है, एबीसी, तो त्रिभुज एबीसी का एरिया आपको बताना है।
क्लियर है? समझ में आ रही बात? ये कितना आपका ओ है। इसका एरिया आपको फाइंड आउट करना है और इसका एरिया आपको बताना है। तो हमने ये देखा कि इसका जो एरिया है, नॉर्मल अगर हम बात करें कि भाई इसमें root three by four A square, यानी एक इक्विलेटरल ट्रायंगल या समबाहु त्रिभुज की हम बात करें तो 36 सिक्स इंटू कितना हो जाएगा? 36 क्लियर है? भाई कितना होता है? रूट तीन बटे चार, रूट तीन बटे चार ए स्क्वायर होता है। ठीक है, यही तो होगा, रूट तीन बटे चार ए स्क्वायर हो जाएगा। क्लियर है? तो हमने देखा कि यहाँ पर अगर इसके एरिया एबीसी की अगर बात हो रही है तो ये क्या हो जाएगा भाई? जो टोटल जो एरिया था भाई आपके, हम बात कर रहे हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल की, तो ये कितना हो गया? Root three by four thirty six into कितना हो जाएगा? थर्टी सिक्स ठीक है, इसको हम यहाँ से मल्टीप्लाई करें तो ये कितना हो जाएगा आपका? नाइन। तो ये कितना हो जाएगा टोटल मल्टीप्लाई होके, तो आपने कहा सर ये हो गया आपका 54 और कितना आ जाएगा हमारे पास में फाइव, ये कितना हो गया सत्ताईस और तीन कितना हो गया आपका बत्तीस, तो तीन सौ चौबीस रूट तीन कितना आ जाएगा भाई? तीन सौ चौबीस रूट तीन, है ना। ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये आपका एक इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है तो इसका एरिया या समबाहु त्रिभुज का जो एरिया है वही एरिया होता है, तो आपकी वैल्यू क्या हो जाएगी? 324 रूट तीन सेंटीमीटर स्क्वायर। क्लियर है? पता है आप लोगों को, हमने पढ़ रखा है ये सारी चीजें। देखो फटाफट, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। The base of a right prism is an equilateral triangle whose side is 10 centimeter. If the height of this prism is 10 root 3 centimeter, then the what is the total surface area of the prism? एक समकोण प्रिज्म का आधार एक समबाहु त्रिभुज है जिसकी भुजा 10 सेंटीमीटर है। यदि इस प्रिज्म की ऊंचाई 10 सेंटीमीटर 10 रूट तीन सेंटीमीटर है तो प्रिज्म का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा? एक समकोण प्रिज्म की बात हो रही है, ठीक है, राइट प्रिज्म की बात हो रही है और इक्विलेटरल ट्रायंगल बता रहा है ये, तो इसका मतलब प्रिज्म कुछ इस टाइप की है, ऐसे कुछ प्रिज्म की बात हो रही है। क्लियर है? अब इसका हमें निकालना है पृष्ठीय क्षेत्रफल, है ना, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल। इसका मतलब होता है टोटल बेस का एरिया, टोटल बेस का एरिया जो कि कितना कितना बताया जा रहा है, ए ए और कितना बताया जा रहा है, ए बताया जा रहा है। ये भी ए है, ये भी ए है और ये भी कितना है, ए है। ठीक है, अब आपसे ये बोला गया है कि भाई टोटल अगर प्रिज्म की ऊंचाई आपकी टेन रूट थ्री है, कितनी है, टेन रूट थ्री, ठीक है, तो प्रिज्म का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब देखिए अगर टोटल सरफेस एरिया की मैं बात करूँ, टोटल सरफेस एरिया, ये क्या हो जाता है? लेटरल सरफेस एरिया यानी पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल plus area of base, area of base. Clear है? तो एलएसए की अगर मैं बात करूँ तो एलएसए क्या होता है? Perimeter of base, perimeter of base, perimeter of base, ठीक है, यानी आधार की परिधि, ठीक है, और कहां तक, यानी परिमाप कहां तक, एच ऊंचाई तक। तो इनटू हम क्या कर देंगे, एच, ठीक है, इनटू क्या कर देंगे, एच, और प्लस क्या हो जाएगा, एरिया ऑफ बेस, तो एरिया मतलब इसका परिमाप, ठीक है, यानी पेरीमीटर, सॉरी हाँ, एरिया ऑफ बेस निकालना है तो ठीक है एरिया, तो इसका क्या आ जाएगा, total area, area of base. Clear है? ये चीज आपको करनी है। क्या करना है, हमें संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल अगर फाइंड आउट करना है तो आप क्या करोगे कि प्रिज्म का बेस क्या है, है ना। तो हम देखते हैं कि बेस हमारा क्या है, एक आपका इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ठीक है। अब सम, एक समबाहु त्रिभुज है, तो सिंपल सी बात है, जब समबाहु त्रिभुज है और ये कहां तक भाई बाहर लेटरल सरफेस एरिया निकालेंगे, तो जो इसकी पेरीमीटर है, बेस की जो पेरीमीटर है, परिधि है, वो कहां तक, एच ऊंचाई तक, एक वो कंसीडर करनी है, टॉप और बॉटम का एरिया कंसीडर करना है, ठीक है। तो परिधि है एच ऊंचाई तक, यानी एरिया आ जाएगा हमारा। अब इसकी जो परिधि है वो कितनी हो जाती है, हमने कहा सर इसका जो पेरीमीटर है वो आपका कितना हो जाएगा, हमने कहा सर थर्टी रूट थ्री हो जाएगा, क्योंकि भुजा आपकी कितनी है, सॉरी प्रिज्म की ऊंचाई कितनी है, टेन रूट थ्री है, ठीक है, भुजा दस है, तो भुजा दस है तो वो कितना हो जाएगा, तीन भुजा है तो तीस हो जाएगा, है ना, रूट थ्री तो वो हाइट थी, तो कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। तो मैंने कहा ये हो गया थर्टी इंटू ऊंचाई कितनी है, तो ऊंचाई आपने कहा सर टेन रूट थ्री, तो ये टेन रूट थ्री हो गया। क्लियर है, समझ में बात? आगे चलते हैं। एरिया ऑफ बेस, एरिया दो बन रहे, ऊपर और नीचे, कितना है, तो हमने कहा बेस का कितना है, रूट तीन बटे चार ए स्क्वायर, ए कितना है, दस इंटू दस, ठीक है, कितना है, दस इंटू दस। अब यहां से हमने क्या कर दिया, अभी दो कर दिया, दो से ये कितना हो गया, पांच हो गया, इधर कितना हो गया, तीन सौ रूट तीन हो गया, प्लस यहां कितना हो जाएगा, पचास रूट तीन हो जाएगा। क्लियर है? ये कितना हो गया भाई, साढ़े तीन सौ रूट तीन हो गया, कितना हो गया, साढ़े तीन सौ, थ्री फिफ्टी, यानी डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है, समझना बात को, डी ऑप्शन आपका आंसर है। देख लो फटाफट। चलिए आपसे बोला गया the frustum of a right circular cone has the radius of the base is 5 centimeter and the radius of the top is the 3 centimeter and the height is 6 centimeter. What is, uh, what is its volume? ठीक है, बोला गया है, एक लंबवृत्तीय शंकु के छिन्न के आधार की त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर है और शीर्ष की त्रिज्या तीन सेंटीमीटर है। ऐसा कुछ है, यानी फ्रस्टम ऑफ़ ए कोन की बात हो रही है, या आप यूँ कह सकते हैं बाल्टी नुमा आकृति की बात हो रही है जिसकी रेडियस, अपर रेडियस है वो थ्री है और लो रेडियस है वो फाइव है। ऊंचाई कितनी है? छह। तो कह रहा है आयतन बताइए, इसका जो वॉल्यूम जो है वो इसका फॉर्मूला क्या होता है? One by three pi R square plus R square plus R into R into H, ये फॉर्मूला होता है। ठीक है, बड़ा कॉम्प्लिकेटेड फॉर्मूला है इसका। पाई के साथ में कुछ नहीं करना है क्योंकि ऑप्शन में पाई दिया गया है तो कुछ करना ही नहीं है, फिर तो काम हो ही गया। पाँच का स्क्वायर करना है, तीन का स्क्वायर करना है, प्लस पाँच इंटू तीन करना है और इंटू में छह कर देना, बस खत्म बात। इससे कैंसिल आउट होके ये क्या बन गया, टू बन गया। पाई है ही। पच्चीस और नौ कितना हो गया आपने कहा सर चौंतीस, चौंतीस और पंद्रह कितना हो गया सर फोर्टी नाइन, चौंतीस और पंद्रह फोर्टी नाइन इंटू कितना टू, इसका मतलब ये कितना हो गया नाइनटी एट, कितना हो जाएगा नाइनटी एट पाई, कितना हो गया नाइनटी एट पाई। ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन है? A option. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। A solid cube of side 8 centimeter is dropped into a rectangular container of length 16 centimeter, width 8 centimeter, height 15 centimeter, which is uh, partially filled with the water. If the cube is completely submerged, then the rise of the water level. 8 centimetre भुजा वाले एक ठोस घन को 16 सेंटीमीटर लंबाई, 8 सेंटीमीटर चौड़ाई, 15 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले एक आयताकार कंटेनर में गिराया जाता है। तो आंशिक रूप से पानी भरा होता है, तो यदि घन पूरी तरह से डूबा है तो जल स्तर में कितनी वृद्धि होगी। पहले कितना पानी था कितना नहीं है, डजेंट मैटर, इन बातों का कोई औचित्य नहीं है, फालतू की बातें हैं। करना क्या आपको इतना से ध्यान में रखना है कि भाई 16 सेंटीमीटर, सोलह आठ सेंटीमीटर भुजा वाले एक ठोस घन को और इसमें डाला जाता है, ठीक है। तो मैं कहूँगा भाई 16 सेंटीमीटर इसकी लंबाई है, 8 सेंटीमीटर इसकी चौड़ाई है। मैं बना के बता देता हूं आप लोगों को। ऐसा एक कंटेनर है, कह रहा है इस कंटेनर में पानी है। पानी क्या कह रहा है कि ये 16, ये 8 और ऊंचाई कितनी है इसकी 15, ठीक है। और इसमें कह रहा है कि कुछ पानी भरा है, मान लीजिए इतना पानी भरा हुआ है। आपने क्या किया, इसके अंदर एक क्यूब डाला 8 सेंटीमीटर भुजा का, 8 सेंटीमीटर भुजा का क्यूब डाला तो पानी इतना आ जाएगा, इस इसी लेवल तक मान लीजिए पानी आ गया, क्यूब यहां आ जाएगा।
ये मान लीजिए क्यूब है। तो लेवल तो इतना ही बढ़ा ना, हमें पंद्रह से क्या लेना देना है? तो एच कितना है आपका? एच ही तो होगा राइज। मैं तो इस लेवल से इस लेवल का कंपैरिजन करूँगा ना, ठीक है। तो हमने देखा कि भाई हमें जो 15 है उससे कोई लेना देना नहीं है, तो हमने कहा भाई क्यूब, अब पानी कितना ये आपका डिस्प्लेस हुआ है, जितना उसका वॉल्यूम है, जितना क्यूब का वॉल्यूम है। तो आपने कहा सर क्यूब का वॉल्यूम तो आठ इंटू आठ इंटू आठ यानी एट क्यूब होगा, इक्वल्स टू कितना होगा कि उस उसके अंदर गया कंटेनर में, तो कंटेनर 16 का था इंटू आठ उसकी विड्थ थी इंटू एच ऊंचाई तक जाएगा। पंद्रह से हमें कोई लेना देना नहीं है, है ना। तो हमने देखो आठ से आठ गया, इस आठ से ये दो हो गया, इससे कितना हो गया चार, तो एच इक्वल्स टू कितना आ जाएगा फोर। बताइए हाँ या ना। क्वेश्चन सीजीएल में पूछा गया, आसान सा क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, बस बाएँ हाथ का खेल है, मैं तो दाएँ हाथ से फिर भी कर रहा हूँ, है ना। देखो फटाफट देखो क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Three sides of a triangle root A square plus B square, root two A whole square plus B square, root A square plus two B whole square. फिर बोलते हैं what is the area of a triangle. त्रिभुज की तीन भुजाएँ इतनी इतनी है, तो कह रहा है त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। भाई सिंपल सा क्वेश्चन है, एकदम आसान सा क्वेश्चन है। क्या करना है, आपको पता है कि तीन भुजाएँ दी हुई है, है ना, और त्रिभुज का क्षेत्रफल पूछा तो मुझे तो पता ही नहीं चल रहा ना त्रिभुज है कौन सा। इसके लिए हमें क्या करना है, हम मान लेते हैं कि भाई ए बी है ना, उनको एक मान लेते हैं, पता चल जाएगा अब कि भाई कहानी है क्या। हमने ए और बी सबको कितना मान लिया, एक मान लिया। मान लेने पर हमें पता चल जाएगा वन वन कितना हो गया रूट टू, या माना वन वन तो चार और एक कितना हो गया पाँच, तो रूट पाँच। इसमें वन वन ये भी कितना हो गया रूट पाँच। भाई पता चल गया हमें। ये ट्रायंगल आपका कौन सा है, देखो फटाफट कौन सा ट्रायंगल दिख रहा है आपको, आइसोसेलेस ट्रायंगल दिख रहा है, ठीक है। कौन सा ट्रायंगल दिख रहा है आपको, आइसोसेलेस, ठीक है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर एरिया फाइंड आउट करना है आपको, है ना, कि इसका जो एरिया है वो क्या होगा। सिंपल सा कंसेप्ट है, है ना। अब क्या करोगे, यहाँ से एरिया निकालने के लिए आप या तो क्या करो, इसको भाई इसी का यूज करते हैं, क्या हो जाएगा, आप इसको देखो कि ये टोटल अगर इस इसमें अगर मैं इसके अकॉर्डिंग करूँ, है ना, डायरेक्ट देखना कहीं आपका वो तो नहीं बन रहा इसमें, राइट एंगल ट्रायंगल तो नहीं बन रहा, तो हम यहाँ पर देख लेते हैं, ये आपका ये फाइव फाइव फोर नहीं, कोई चांस ही नहीं है। क्लियर है। तो हमने देखा हमारे पास में एक बन रहा है आइसोसेलेस ट्रायंगल, समद्विबाहु त्रिभुज, रूट फाइव, ये भी कितना रूट फाइव और ये हमारा कितना रूट टू। अब हमें निकालना है इसका एरिया। एरिया निकालने के लिए हम क्या करेंगे, आपको पता है कि इसमें से अगर हम एरिया निकालें तो डायरेक्ट हम फॉर्मूला यूज करते हैं, और फॉर्मूले में हमने देखा कितना लिखेंगे हम, बी बाई फोर।
रूट हम यहाँ पर क्या करते हैं भाई? आ, ये आपका हो जाएगा टोटल अगर वैल्यू की बात करें तो ये हो जाएगा फोर, ये आपकी वैल्यू हो जाएगी four A square four, one minute one minute, ये आपका हो जाएगा फोर। टोटल अगर हम यहाँ से हाइट लें तो ये आपका हो जाएगा A square minus B square upon four, इस साइड में ले ही लिया आपने, है ना, ये आपका एरिया है। क्लियर है? अब आपको क्या करना है कि इसमें हम डायरेक्ट वैल्यू में पुट कर देता हूँ। बाहर क्या पड़ा है मेरा बी, मान लीजिए मैंने आ, कौन सा मान रखा है यहाँ पर, आ, इसमें मैंने बी ले लिया आपका, ये ये बी लिया है, ठीक है, अपने इसमें कंफ्यूजन था इसका, है ना, ए हमने ऊपर वाला ले लिया, ठीक है, ए हमारा ऊपर वाला है, तो ये फिर बी बाई टू हो जाएगा, तो सेम चीजें हमारे पास में रिपीट हो जाएगी। तो ये हो जाएगा बी यानी रूट टू अपॉन कितना है फोर, अंदर क्या कर दिया हमने फोर ए स्क्वायर, इसका स्क्वायर करें कितना आ गया अभी पांच, माइनस इसका स्क्वायर करें तो ये कितना हो जाएगा अभी बी का स्क्वायर किया कितना हो गया टू। क्लियर है? तो ए इक्वल्स टू वैल्यू कितनी आ गई हमारी, ये हो गया two root two, one upon two root two into ये ट्वेंटी माइनस ये कितना हो जाएगा आपका टू, तो ट्वेंटी माइनस टू आपका होगा एटीन, एटीन को मैं लिख सकता हूं थ्री रूट टू। अब इससे रूट टू से रूट टू गया, आंसर कितना आ रहा है थ्री बाई टू। अब जो ऑप्शन मुझे थ्री बाई टू आंसर दे देगा वो मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसका मतलब मैं ए बी को वन वन रखूं तो ये फाइव बाई टू नहीं होगा, वन वन रखूं थ्री नहीं होगा, वन वन रखूं नहीं होगा, इसका मतलब कौन सा हो जाएगा डी ऑप्शन। तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? समझ रहे हो बात को? देख लो फटाफट क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, शानदार क्वेश्चन है, देख लो भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें आपसे क्या दिया है, the sum of radius of the base and the height of a closed solid cylinder is 12.5 centimeter and if the total surface area of the cylinder is 275 centimeter square then its radius is। एक बंद ठोस बेलन के आधार की त्रिज्या और ऊंचाई का योग इतना है, यदि बेलन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल इतना है तो इसकी त्रिज्या क्या है, यह आपको बताना है, ठीक है, समझना। टोटल सरफेस एरिया की बात हो रही है, 275 दी है। आपसे बोला था sum of the radius of the base and the height, ठीक है, तो आधार की त्रिज्या और उसकी ऊंचाई वो कितनी है 12.5 सेंटीमीटर, ठीक है। फिर आपसे पूछा है कि बेलन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना है आपका 275 सेंटीमीटर, तो इसकी त्रिज्या क्या होगी, ठीक है। अब ये बताइए, अब टोटल की अगर मैं बात करूं, टोटल एरिया की टीएसए की बात करूं, तो ये क्या होगा टू पाई आर।
R plus H two pi R R plus H यही होता है। तो हमने देखा एरिया कितना 275 seventy five equals to two into twenty two upon seven R कितना we don't know हमें नहीं पता, लेकिन ये पता है बारह पॉइंट पाँच होता है। ठीक है? आगे चलते हैं। हमने देखा कि भी इससे कोई कैंसिल आउट हो रहा है क्या? तो बिल्कुल कैंसिल आउट हो रहा है। ये आपका 11 से टू टाइम्स कैंसिल आउट होगा और ये 11 से होगा टू एंड फाइव ठीक है? यहाँ पर 12 पॉइंट ये कितना हो जाएगा टू और इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा। तो आर की जो वैल्यू है वो सेवन बाई टू आ जाएगी। कितनी आ जाएगी? सेवन बाई टू, साढ़े सात। कितनी आ जाएगी साढ़े सात। अच्छा क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है, देखो फटाफट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन बोला क्या, a wire is bent to form a square of area 169 if the same wire is bent to uh, form a circle what is the area in centimetre square? Question बहुत सिंपल है। तार को एक सौ उनहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर क्षेत्रफल का वर्ग बनाने के लिए मोड़ा जाता है, यदि उसी तार से वृत्त बनाया जाता है तो फिर मजा ही आ जाए। कैसे? आपने देखा पहले बनाया वर्ग, उसके बाद में सर्कल बना रहे हो। It means perimeter constant होता है इनका, है ना। आप यूँ कह सकते हो इनका जो पेरीमीटर है वो क्या होता है, कांस्टेंट होता है या सेम होता है। क्या रहता है? सेम। पेरीमीटर क्या रहेगा? सेम। यानी perimeter of square and circumference of circle, ठीक है, ये दोनों इक्वल रहेगी। इसके लिए आप क्या करोगे, आपको पता है इसका एरिया जब 169 है, जब मैं इसका इस, आपका स्क्वायर रूट कर दूँ भुजा आ जाएगी, तो ये कितना आ गया 13, है ना। जब 13 आ गया तो इसका 4p equals to two pi r होगा। इसी से तार ये बना रहे हैं, सर्कल बना रहे हैं, तो 4p कितना हो गया आपका, 4p मतलब 4a, ठीक है, 4p मतलब 4a यानी p, तो ये कितना हो जाएगा चार इंटू तेरह इक्वल्स टू दो इंटू बाईस बटे सात इंटू क्या आ जाएगा, आर आ जाएगा, ठीक है। आर पता चल जाए तो फिर तो मजा ही है। यहाँ से हमने देखा कि ये हो जाएगा आपका कैंसिल आउट, वैल्यू कितनी आ रही है, यहाँ से 11 आ जाएगा, ये कैंसिल आउट होकर चार चला जाएगा। आर, आर की वैल्यू कितनी है, तेरह इंटू सात और बटे में कितना है ग्यारह, ये आर का मान है। आपसे क्या पूछा गया, एरिया। एरिया कितना है, पाई आर स्क्वायर, है ना, तेरह इंटू सात अपॉन इलेवन और फिर thirteen into seven upon eleven, ठीक है, यही आ रहा है क्या, फिर देख लेना। यहाँ पर हमारे पास में तो क्षेत्रफल क्या है, निकटतम पूर्ण संख्या में, तो सिंपल सी बात है कि कुछ इस टाइप से आएगा। ये कैंसिल आउट हो गया, कितना हो गया आपका, टू हो गया, ठीक है। ऑप्शन भी बहुत नियर अबाउट है, 531, 532, है ना, तो ये तो मजे लेने वाली बात होगी भाई, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। तो हमने देखा ये हो गया आपका एरिया कितना हो जाएगा 169 मल्टीप्लाई बाई 14 डिवाइडेड बाई 11, ठीक है। आगे चलते हैं। अब सबसे पहले इसको तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो चार नौ कितना, नौ चार कितना हो गया? छत्तीस, तीन, और उसके बाद नौ और सोलह चार कितना हो गया? चौसठ। चौसठ और नौ, चौसठ और नौ कितना हो गया आपका? सेवेंटी थ्री। सेवेंटी थ्री और थ्री, सेवेंटी सिक्स तो सेवन, और फिर आपका सेवन तो ये हो गया ट्वेंटी थ्री, ठीक है, डिवाइडेड बाई इलेवन। अब वैल्यू कितनी आएगी वो देखना आप। इलेवन से जब मैं इसको डिवाइड करूं तो ये टू टाइम्स आएगा, फिर आएगा सिक्सटीन तो वन टाइम्स आएगा, है ना, फिर आगे फाइव सिक्स छप्पन तो वन टाइम्स आएगा, तो दो सौ पंद्रह। ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा भाई? ए ऑप्शन। तो बताइए इतना नजदीक, इतना मतलब कैलकुलेटिव क्वेश्चन कौन देता है? A bicycle wheel has a radius of 42 centimeter, it makes a 40 revolution in 25 seconds. What is its speed? ठीक है, ये भी कुछ ऐसा ही है। एक साइकिल के पहिए की त्रिज्या 42 सेंटीमीटर है, ये 25 सेकंड में 40 चक्कर लगाता है, तो इसकी गति क्या है? एक चीज बताइए कि पहली बात तो गति तो बाद में निकालेंगे, सबसे पहले डिस्टेंस कवर करते हैं। डिस्टेंस क्या है? तो मैं आपको थ्योरी की क्लास में बता भी चुका हूं, जो हमने बेसिक पढ़ा था उसमें पढ़ा था कि भाई एक चक्कर में तय दूरी तो टू इंटू यानी two pi r, two pi r यही तो होती है। इसका मतलब चक्कर 40 है, two into twenty two upon seven into r कितना है भाई? फोर्टी टू। अच्छा क्लियर है? तो ये हमारा हो जाएगा 240 इंटू चौवालीस, ठीक है, ये हमारी डिस्टेंस है। हमें निकालनी है स्पीड, और स्पीड निकालने के लिए हमें क्या करना होता है? डिस्टेंस, डिस्टेंस अपॉन क्या करना होता है? टाइम, ठीक है, डिस्टेंस अपॉन क्या करना होता है? टाइम। अब स्पीड किलोमीटर पर आवर में निकालनी है आपको, किसमें निकालनी है? किलोमीटर पर आवर में, ठीक है। तो पहले हम ये जो दिया है हमें मीटर में है, अ, सेंटीमीटर में है, ठीक है। अब ये डिस्टेंस किसमें आई है हमारी? सेंटीमीटर में। हम इसको मीटर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, और मीटर में कन्वर्ट करके फिर हम कहाँ लेके जा सकते हैं इसको? किलोमीटर पर आवर में। तो यहाँ पर देखिए डिस्टेंस हमारे कितने, टू फोर्टी, फोर्टी फोर, नीचे टाइम कितना 25, ये 25 सेकंड में काम हो रहा है सारा, है ना, 25 सेकंड में। इसको हम मल्टीप्लाई किससे कर दें, भाई सेंटीमीटर है तो इसको हम किसमें कन्वर्ट कर दें भाई, मीटर में। तो वन अपॉन क्या कर देंगे, हंड्रेड, ये मीटर में चला गया। अब यहां पर मैं हम इसका मीटर खींच देते हैं कि क्या होगा। तो हम अगर इसको डिवाइड करें तो भाई यहां से तो क्या होगा, ये हो जाएगा आपका 48 और ये आ जाएगा आपका फाइव ठीक है? अब इनको मल्टीप्लाई कर लें। या टोटल वैल्यू हमारे पास में ऊपर कितने आ गई? Forty eight into forty four upon कितना आ जाएगा? 500 ये आ गया मीटर पर सेकंड में, ये स्पीड हमारी। अब इसको किलोमीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना है। कैलकुलेशन है भाई, देखिए क्वेश्चन ही कैलकुलेटिव है। अब इसमें आपको क्या करना है? 48 eight into forty four upon कितना है? 500 then multiply by और किससे मल्टीप्लाई करोगे आप? आपको पता है हमें किलोमीटर पर आवर में जाना है, ठीक है? तो बड़ी यूनिट आपको ऊपर रखनी होगी 18 अपॉन फाइव से हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। क्लियर है? अब देखिए, अब जो कैंसिल आउट हो रहा है उसको कैंसिल आउट कर दो, अदरवाइज़ छोड़ो। हमने देखा इसको मल्टीप्लाई करते हैं और कोई कैंसिल आउट हो रही है कि संख्या? कोई संख्या मल्टीप्लाई नहीं हो रही, है ना? तो ये आपका ऊपर जो वैल्यू है वो कितनी बन जाती है? हमने देखा भाई ये हो जाएगा आपका टोटल, अगर मल्टीप्लाई करें तो टू एंड ये आपका हो जाएगा बत्तीस और सोलह, बत्तीस और सोलह अड़तालीस, अड़तालीस और दो, अड़तालीस और तीन, अड़तालीस तीन इक्यावन, यानी पांच आ जाएगा। और सोलह और पांच कितना हो जाता है? इक्कीस, ठीक है, सोलह और पांच कितना हो गया? इक्कीस। मल्टीप्लाई बाई एटीन अपॉन कितना हो जाएगा? आपने कहा सर हंड्रेड इंटू ट्वेंटी फाइव, ठीक है, इंटू ट्वेंटी फाइव। और मैं इसको बना देता हूं, इसको मैं नीचे रख देता हूं, इसको मैं हंड्रेड ही कर देता हूं और इसको मैं बना देता हूं सेवेंटी टू, सेवेंटी टू, मामला ही खत्म, ठीक है। अब इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा देखना, ऊपर मल्टीप्लाई करते हैं वैल्यू को, तो ये हो जाएगा आपका टोटल जो वैल्यू है, वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो एक बार मल्टीप्लाई कर लेते हैं भाई, तो ये हो जाएगा आपका टोटल वैल्यू अगर मल्टीप्लाई करें तो ये हो गया फोर सेवन सेवन, नहीं ये आपका हो जाएगा फोर एंड ये हो गया एट, फिर सेवन, फिर आपका फोर्टीन, क्लियर है। फिर आपको इसको टू टाइम्स और ऐड करना पड़ेगा, तो फोर और ये टू टू एंड कितना हो गया फोर, तो ये वैल्यू हमारे पास में कितनी आ जाती है भाई, four six zero two five and one, ठीक है। तो ये वैल्यू हमारे पास में कितनी होगी, पंद्रह बीस चौसठ, कितनी होगी, पंद्रह बीस चौसठ, तो पंद्रह बीस चौसठ और बटे में आपकी वैल्यू कितनी है, टेन थाउजेंड, ठीक है। तो ये हमारे पास में पंद्रह पॉइंट दो बन जाएगा, तो ये आपकी स्पीड आ जाएगी, इन सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा भाई, सी ऑप्शन, ओके।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हुई the area of a triangular field whose sides are 65 meter, 72 meter and 97 meter is equal to the area of rectangular park whose sides are in the ratio of 5 ratio 13. What is the perimeter of the rectangular park? यानी आपसे क्या बोला गया, एक त्रिभुजाकार मैदान का क्षेत्रफल जिसकी भुजाएँ इतनी इतनी है, एक आयताकार पार्क के क्षेत्रफल के बराबर है जिसकी भुजा का अनुपात ये है, तो भाई आयताकार पार्क का परिमाप क्या होगा? तो सबसे पहले सिंपल सी बात है कि उस ट्रायंगुलर फ़ील्ड है उसका आपको एरिया निकालना होगा, और एरिया निकालने के लिए उसकी साइड्स दी हुई है। अब साइड्स दी हुई है तो उससे आप हीरो का फॉर्मूला लगाना होगा, हीरोन फॉर्मूला आप यूज कीजिए, ठीक है। ये हो गया 97, ठीक है। और उसके बाद में आपको क्या करना है कि भाई इससे कंपैरिजन करना है जिसकी साइड्स जो है फाइव रेशियो थर्टीन में दी हुई है, फिर साइड्स आएँगी, आफ्टर that क्या आएगा हमारा पेरीमीटर। क्लियर है? तो यहाँ से हम एस निकाल लेते हैं। एस कितना आ जाएगा 97 प्लस 65 प्लस कितना हो गया भाई 72, अपॉन क्या हो जाएगा 2 हो जाएगा, ठीक है। सिंपली सेमी पेरीमीटर हम निकालते हैं तो सिंपली आपको पहले इनको जोड़ना पड़ेगा, फिर इसको क्या करोगे आप हाफ करोगे, यानी पेरीमीटर का क्या हो गया आधा हो गया, ठीक है। ये टोटल वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी, आ, ये हो गया आपका पंद्रह, पंद्रह और सात कितना हो गया बाईस, यानी दो सौ बीस, दो सौ बीस और ये वैल्यू आपकी होगी पंद्रह, दो सौ पैंतीस, ठीक है। पंद्रह ही हो रही है क्या वैल्यू, कितनी आ रही है, और नाइन सेवन और ये कितना आ रहा है टू, ठीक है। तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी बारह दो चौदह हो जाएगी, है ना। तो बारह और दो चौदह, चौदह और दो सौ बीस तो दो सौ चौंतीस अपॉन टू, तो एस हमारा कितना आ जाएगा वन वन सेवन, यानी कितना आ जाएगा एक सौ सत्रह, ठीक है। कितना आ जाएगा एक सौ सत्रह। क्लियर है, समझ में आई बात आपको, ठीक है। आगे चलते हैं। अब हमें यहाँ से इसका एरिया निकालना होगा, एरिया ऑफ ट्रायंगल, ठीक है, एरिया ऑफ ट्रायंगल। तो ये कितना आ जाएगा भाई, आपने कहा सर 117 तो है ही, मल्टीप्लाई 117 में से हम 97 अगर हटा दें कितना आ जाएगा 20। इसी तरीके से 117 में से अगर हम 28 हटा दें, है ना, तो 28 और 17 आपको कितना, ये 72 हटा दें तो 28 और 17 आपका कितना हो जाएगा 45, यही होगा ना, 28 और 17 तो 35 और 10 कितना हो गया 45। इसी तरीके से पैंसठ, पैंतीस यहां से कितना आ जाएगा 35 और 17, तो ये बयालीस दस बावन। क्लियर है, ये आपका एरिया हो गया। अब भाई एरिया निकालना पड़ेगा ना, तो यहां से हम क्या करते हैं, वो क्या क्या बाहर आ सकता है, है ना। तो ये हो जाएगा आपका यहां से वैल्यू, ये किसका बन जाएगा आपका, कैंसिल आउट हो रहा है कि कोई? तो यहाँ से मैं इसको अगर तोड़ के इनको लिखूं, है ना, इनकी फॉर्म में लिखता हूँ, सबको मैं तोड़ लेता हूँ, अदरवाइज बड़ी संख्या बनेगी, हमें पता नहीं चल रहा। तो अगर मैं इसको डिवाइड करूँ पहले थ्री से, ये तो थ्री से डिवाइड हो जाएगा, तो थ्री से डिवाइड होने पर ये वैल्यू आपके पास में आ जाएगी, ये कितना हो गया आपका थ्री और ये हो जाएगा आपका नाइन, ठीक है, थर्टी नाइन। तो थर्टी नाइन को फिर आप थ्री से करोगे तो ये हो जाएगा आपका थर्टीन, क्लियर है। उसके बाद में हम आगे चलते हैं ट्वेंटी, तो ट्वेंटी को मैं लिख सकता हूं फोर इंटू फाइव, इसको लिख सकता हूं फाइव इंटू नाइन, इसी तरीके से थर्टीन इंटू क्या लिख सकता हूं फोर, ये लिख सकते हैं। अब यहां से हमारे पास में एक तो थ्री बाहर आ जाएगा, एक थर्टीन बाहर आ जाएगा, एक फोर बाहर आ जाएगा, एक फाइव बाहर आ जाएगा, है ना, समझना। देखिए थर्टीन बाहर आ गया, फोर बाहर आ गया, फाइव बाहर आ जाएगा, थ्री बाहर आ जाएगा, ठीक है, और थर्टीन तो हमारा आ ही चुका, क्लियर है। अब ये जो एरिया है, ये एरिया किसके बराबर है? आपको सर ये एरिया, ये जो आयत हमारे पास में रेक्टेंगल दिया था उसके बराबर है, ठीक है। तो आप क्या करो, उसको डायरेक्ट इसके बराबर रख दो, तो ये कितना हो जाएगा पैंतालीस, और ये हो जाएगा पैंतालीस इंटू बावन, क्लियर है। मैं एक बार इसी फॉर्म में इसको लिख देता हूं, ठीक है। उसके बाद में क्या करना है, इसको आयताकार जो क्षेत्रफल है इसके बराबर रखना है। ये कितना हो जाएगा भाई, five x multiply by thirteen x equals to forty five into कितना हो जाएगा फिफ्टी टू। यहां से अगर मैं इसको कैंसिल आउट करूं तो कितना हो जाएगा फोर टाइम्स, यहां से कैंसिल आउट करूं तो ये कितना हो गया नाइन टाइम्स। तो एक्स स्क्वायर इक्वल्स टू कितना आ रहा है nine into four, then x equals to कितना आ जाएगा three into two, it is equals to कितना आ गया सिक्स, ठीक है, कितना आ गया भाई छह आ गया। अब हमें चाहिए पेरीमीटर, तो पेरीमीटर चाहिए तो ये कितना हो गया पांच प्लस तेरह इंटू एक्स आ जाएगा, तो ये कितना हो गया अट्ठारह, अट्ठारह इंटू एक्स हो जाएगा हो जाएगा तो अट्ठारह इंटू कितना हो गया छह हो गया, ठीक है, अट्ठारह इंटू कितना हो गया छह हो गया। तो बताइए भाई अब वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो आपने कहा सर ये वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी एक सौ आठ, टोटल कितना हो जाएगा एक सौ आठ, यानी ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन बहुत लंबा चौड़ा है। क्वेश्चन में क्या करना था, पहले तो हीरोन फॉर्मूला लगाना था, फिर फैक्टर करने थे, एरिया निकालना था, एरिया इसके बराबर रखें, यहाँ से फैक्टर निकालें, फिर डायरेक्ट रखें, तब जाके हमारे पास में पेरीमीटर आ रहा था। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। इसमें आपको क्या दिया है, the circumference of a circle is a pi unit and the area of the circle is b pi. If A ratio B is equal to the four ratio five then the radius of the circle is, यानी क्या बोल रहा है, एक वृत्त की परिधि है वो ए पाई है और वृत्त का क्षेत्रफल है वो बी पाई है।
यदि ए रेशियो बी आपका चार अनुपात पाँच है तो वृत्त की त्रिज्या क्या होगी? ठीक है, ये आपके पास में वृत्त है और वृत्त की परिधि की बात करें टू पाई आर, है ना, जो कि आपको कितनी बता रखी है, ए पाई, ए पाई, तो पाई से पाई गया, तो ए की वैल्यू आपके पास में कितनी है, टू आर, ठीक है। उसके बाद में इसका जो क्षेत्रफल है वो कितना है, बी पाई। अब बी पाई तो आपको पता है वैसे क्या है, पाई आर स्क्वायर, तो पाई से पाई गया, है ना। तो यहाँ से जो बी की वैल्यू है वो कितनी आ रही है, आर स्क्वायर, ठीक है, बी की वैल्यू कितनी है, आर स्क्वायर। अब कह रहा है ए रेशियो बी है वो आपका कितना है, फोर रेशियो फाइव, तो मैं यहाँ पर ए रेशियो अगर बी लूँ, इसका मतलब ये कितना होगा, two R upon R square, इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा। ए और बी की मैं वैल्यू रख देता हूं कितनी है, फोर और फाइव, इक्वल क्या टू अपॉन आर, इससे ये चला गया कितना होगा, टू हो गया, ठीक है, तो आर इधर आ जाएगा, ठीक है, या आर ऊपर चला गया फाइव अपॉन टू हो गया। इसका मतलब वैल्यू कितनी होगी, टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, कितनी है, two point five centimetre. B option आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फटाफट देखो क्वेश्चन को। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें आपको क्या दिया हुआ है कि a square park has been divided into two rectangles of equal area. If the perimeter of each of the rectangles 39 meter, then what will be the perimeter of the square park? यानी एक वर्गाकार पार्क को समान क्षेत्रफल के दो आयतों में विभाजित किया जाता है। यदि इनमें से प्रत्येक आयत का परिमाप 39 मीटर है तो वर्गाकार पार्क का परिमाप फाइंड आउट करना है। तो ये आपका स्क्वायर फॉर्म का एक, आप यूँ कह सकते हैं, एक हमने स्क्वायर लिया, ऐसा हमारे पास में एक वर्ग है। क्लियर है, ये वर्ग है, समझ में आ गई बात। अब हमें क्या करना है, इसको एक दो आयत में रेक्टेंगल में इसको डिवाइड कर लेना है। अब बोला गया प्रत्येक का जो परिमाप है ना वो 39 मीटर है, प्रत्येक का जो पेरीमीटर है वो आपका 39 मीटर है। अब समझना बात को कि प्रत्येक की पेरीमीटर की अगर मैं बात करूँ तो इसका मतलब क्या होता है। इसका मतलब ये हुआ कि भाई एक साइड एक बार मतलब ये काउंट हुई ना, इसकी साइड्स देख लो, ये ये तो सेम साइड का था, ये तो वर्ग था, है ना। तो आप कहोगे सर अगर मैं पहले इसको काउंट किया, मान लो इसका मैं अगर काउंट करूँ, ये अगर ए है तो ये भी ए है, ये भी ए, ये भी ए, इसका मतलब एक बार इसको काउंट करूँगा, फिर इसकी मतलब अगर मैं एक आयत की बात करूँ तो इसकी साइड में ये काउंट करूँ, इसकी साइड में ये काउंट करूँ, तो ये साइड तो काउंट हो गई ना। इसका मतलब एक बार ये होगी, एक बार ये होगी, दो, एक ये तीन, एक ये चार, एक इसमें ये पाँच आ जाएगी, एक इसमें छह आ जाएगी। इसका मतलब टोटल जो साइड है वो कितनी होगी, सिक्स ए।
कितनी हो जाएगी? Six A is equals to thirty nine plus thirty nine, समझना। तो सिक्स ए इक्वल्स टू कितना हो गया? Seventy eight centimetre. It means A equals to कितना हो जाएगा? तो आपको सर 78 अपॉन कितना हो जाएगा? Six centimetre, it means thirteen centimetre. A का मान कितना है? Thirteen centimetre. तो कह रहे हैं वर्गाकार पारक का परिमाप बताइए। तो वर्गाकार पारक का परिमाप यानी पेरीमीटर कितना हो जाता है? फोर ए। तो P equals to चार इंटू तेरह यानी कितना हो जाएगा? Fifty two centimetre is the right answer of this question. D option आपका करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? समझ में आई बात? सिंपल क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा लॉजिकल है। नेक्स्ट क्वेश्चन समझना है। A right circular cylinder of maximum volume is cut out from a solid wooden cube. The material left is what percent of the volume of the original cube. एक ठोस लकड़ी के घन से अधिकतम आयतन वाला एक लंबवर्तीय बेलन का काटा जाता है। मान लीजिए ये आपका एक क्यूब है और इस क्यूब में से आप क्या करते हो, एक लकड़ी का बेलन काटता हूं। क्या काटता हूं भाई? एक लकड़ी का बेलन काटता हूं इसमें से, ऐसे ऐसे मान लेते हैं लकड़ी के घन में से एक बेलन काटता हूं, ठीक है, ऐसे करके वो नीचे आएगा और ये आप इस, इस तरीके से काटें। तो कहने का मतलब ये पूरा इसको टच करेगा ना, तो इसकी जो रेडियस है आर, तो आर आप खुद देखो दिख रहा है क्या आप लोगों को? बिल्कुल सही है। आर किसके बराबर आ जाएगा? आर जो किसके बराबर आ जाएगा आपको सिर्फ भुजा का आधा हो जाएगा। समझना बात को, किसका आधा हो गया? भुजा का आधा हो गया। क्लियर है? अब चलते हैं आगे। अब ये कह रहा है कि तो बताइए क्या बताना है कि भाई बची हुई सामग्री आरंभिक जो पहले वाला जो आयतन था उसके आयतन का कितना प्रतिशत है बची हुई सामग्री। तो पहले इसकी सामग्री कितनी है, इसका वॉल्यूम तो निकालें। तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, सिलेंडर की तो बात करें तो आपने कहा सर वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर ये होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो पाई आर कितना है, तो आपने कहा sir A by two into A by two into A हो जाएगा एच, एच मतलब हाइट ए, ठीक है, इसकी हाइट ए, ये हो जाएगा pi by four A cube, pi by four A cube, ध्यान रखना ही। अब जो रिमेनिंग जो मटेरियल है, बची हुई सामग्री है, है ना, तो जो रिमेनिंग मटेरियल है उसकी बात करते हैं। रिमेनिंग मटेरियल की अगर मैं बात करूं तो मैं ये कहूंगा पहले जो आयतन था वो ए क्यूब था, उसमें से pi by four A cube घटा दिया गया, तो घटा दिया गया तो बन कितना जाएगा, तो आप कहोगे सर ये हो जाएगा वन माइनस बाईस बटे सात इंटू चार और क्या हो जाएगा ए स्क्वायर, तो ये हो जाएगा अट्ठाईस, अट्ठाईस माइनस बाईस गया कितना आ जाएगा छह, तो छह बटे अट्ठाईस इंटू क्या आ जाएगा ए स्क्वायर, ठीक है। यानी इसको मैं और लिख सकता हूं, कैंसिल आउट कर दूं तो ये ग्यारह हो जाएगा और ये आपका दो हो जाएगा, तो ये हो जाएगा भाई तीन बटे चौदह।
ए स्क्वायर ठीक है? ये मेरे पास में यहाँ पर बची हुई सामग्री आ गई। अब इसका परसेंट निकालना है तो आप कह सकते हो तीन बटे चौदह ए स्क्वायर किसका? पहले वाली ए स्क्वायर, सॉरी ये ए क्यूब था, ए क्यूब है तो यहाँ भी क्या कर लो ए क्यूब। ए क्यूब किसका? जो इनिशियल, जो क्यूब का जो वॉल्यूम था उसका, तो क्यूब का वॉल्यूम कितना है? ए क्यूब। इंटू क्या कर दोगे? सौ। परसेंट निकालना है तो इंटू क्या कर दोगे? सौ। इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा। तो मेरे भाई यहाँ पर कितना बन जाता है? तीन सौ बटे कितना आ जाएगा? चौदह। भाग दे लो, जो नियर अबाउट आंसर आ रहा है वो आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, देख लो कितना आ जाएगा। तो आपने जो ही इसको डिवाइड किया तो चौदह दो अट्ठाईस कितना आ जाएगा भाई? एक मिनट, चौदह दो अट्ठाईस और एक, तो लगभग आपका 21 परसेंट के नियर अबाउट, यानी डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है, समझ में आई बात? ओके, देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें आपको क्या दिया है? The base of right prism is a trapezium whose parallel sides are 11 centimeter and 15 centimeter. The distance between them is 9 centimeter. If the volume of the prism is 17316.6 centimeter cube, then the height of the prism will be. Question बड़ा गंभीर है। क्या कह रहा है? द लंब प्रिज्म का आधार समलंब है, ठीक है, ट्रेपेजियम है, जिसकी समानांतर भुजाएँ 11 सेंटीमीटर और 15 सेंटीमीटर है, उनके बीच की दूरी आपकी कितनी है? 9 सेंटीमीटर। यदि प्रिज्म का आयतन 1731.6 घन सेंटीमीटर है तो प्रिज्म की ऊंचाई बताओ क्या होगी। ठीक है, आपको पता है कि मुझे इसकी ऊंचाई निकालनी है, है ना, और प्रिज्म का आधार समलंब है, तो मुझे इसका अगर आयतन दिया है तो आयतन मैं देख लेता हूं। एक्चुअल में क्या जो वॉल्यूम होता है, जो आयतन है वो आपका क्या हो जाएगा। तो आपने कहा सर वॉल्यूम इसका अगर निकालें तो हमें पता होना चाहिए आधार का क्षेत्रफल, आधार का क्षेत्रफल area of base, area of base into क्या हो जाती है, हाइट हो जाती है। ठीक है, area of base into height हो जाता है। क्लियर है? तो एरिया ऑफ बेस यानी ट्रेपेजियम है, समलंब है, तो हमें समानांतर भुजाएँ तो हम कहेंगे एक बटा दो इंटू ग्यारह प्लस पंद्रह इंटू इनके बीच की दूरी नौ इंटू एच कितना है? एच नहीं पता, कोई दिक्कत नहीं है। वॉल्यूम दिया है one seven three one point six. Okay, देखो फिर आगे हमने क्या किया, कोई कैंसिल आउट हो रहा है तो कैंसिल आउट कर देते हैं। तो ये कितना हो गया ट्वेंटी सिक्स, it means ये कितना हो गया थर्टीन, ये कैंसिल आउट हो गया। तो एच इक्वल्स टू तो हम इस साइड ले आते हैं तेरह और नौ को, तो एच इक्वल्स टू कितना हो जाएगा सत्रह तीन एक पॉइंट छः और बटे में कितना आ जाएगा तेरह इंटू नौ। ठीक है, अब क्या करते हैं कैंसिल आउट। तो यहाँ से हम या तो डिजिटल सम से कर लेते हैं, तो हमने यहाँ पर देखा नीचे नौ, तो ये कोई नीचे नाइन आ गया ना, तो मुश्किल है। तो हम यहाँ पर इसको सोल्व करने की कोशिश ही कर लेते हैं। तो हमने देखा ये नीचे कितना आ गया दस। अगर मैं इसको नाइन से डिवाइड करूं तो नाइन से डिवाइड करने पर ये वैल्यू आपका देगा, ये हो जाएगा आपका नाइन से हो रहा है कि पहले दस ग्यारह बारह और छः अठारह, बिल्कुल हो जाएगा। तो नाइन से एक और ये आपका कितना आ गया भाई, है ना, तो ये टोटल हो गया आठ। ठीक है, तो नौ इक्यासी, फिर दो और एक इक्कीस, है ना, तो इक्कीस तो दो, दो बार जाएगा ना ये अट्ठारह। ठीक है, तो तीन छः चार हो गया छत्तीस। क्लियर है। अब तेरह से देख लेते हैं, तेरह से अगर क्या पता डिवाइड हो भी जाए, तो तेरह से अगर मैं डिवाइड करूं तो तेरह एक बार चला जाएगा तेरह, उसके बाद में छः दो बासठ, तो ये हो जाएगा बावन, चार बार जाएगा ना, तेरह चार बावन, फिर दस एक सौ चार और तेरह आठ। ठीक है, तो ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा तेरह से भी और इससे भी। तो यहाँ पर h की वैल्यू मेरे पास में कितने आ गई, फोर्टीन इंटू एट, तो fourteen into eight C option आपका करेक्ट आंसर। ठीक है, आप लोग देख पा रहे होंगे कि हमने जो इस पीपीटी में यानी इस वीडियो के अंदर हम जो क्वेश्चंस कर रहे हैं, जिनके सॉल्यूशन कर रहे हैं, वो काफी कैलकुलेटिव लग रहे हैं हमें। तो वो रियल में कैलकुलेटिव है, कोई टीयर टू में आया हुआ क्वेश्चन है, क्योंकि ये वेराइटी क्वेश्चंस हैं, इनके अंदर ऐसे क्वेश्चन हैं जो जिनको बहुत सारे क्वेश्चन जो डाल दिए गए हैं, जो अपने भाई इन जो अच्छे अच्छे क्वेश्चन थे, जैसे मेंस के क्वेश्चन हुए, जो लेटेस्ट एग्जाम हुए उनके क्वेश्चन है, है ना। तो जो भी थोड़े से मतलब हमें इस, इस तरीके से जो नए लगे हमने उसको वेराइटी क्वेश्चन में इंक्लूड कर रखा है। तो ऐसे क्वेश्चन बहुत सारे आपके इनिशियल में स्टार्टिंग आएंगे तो थोड़े बहुत आपको परेशानी करें, करेंगे वो, तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। चलिए नेक्स्ट आगे देखते हैं। कह रहा है if the radius of a sphere is increased by 4 centimeter, its surface area is increased by 464 pi centimeter square, what is the volume of the original sphere? यदि किसी गोले की त्रिज्या 4 सेंटीमीटर से बढ़ा दी जाए तो इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल इतना बढ़ जाएगा। ठीक है, तो बताओ पहले का जो आयतन है वो क्या होगा, प्रारंभिक गोले का आयतन क्या होगा। मैं इसे करता हूं फोर पाई Four pi are square, है ना? तो अब जो है वो four pi r plus four कर देता हूँ स्क्वायर। ये कितना हो जाएगा कि पहले वाला फोर पाई आर स्क्वायर था, उससे चार सौ चौसठ पाई ज़्यादा हो जाएगा, बस इतना है। ठीक है, आगे देखते हैं और इसमें क्या होगा। अब हमने देखा कि इसके अंदर अगर मैं पाई कॉमन लूँ तो पाई से पाई कैंसिल आउट हो जाएगा। फोर भी अगर मैं करना चाहूँ तो फोर भी कैंसिल आउट हो सकता है। तो चलिए फोर को भी उड़ा देते हैं, यहाँ से फोर उड़ जाएगा और यहाँ से आप फोर को कैंसिल आउट करोगे तो वन वन एंड सिक्स आ जाएगा। तो इसकी अगर स्क्वायर करो तो आर स्क्वायर प्लस कितना हो गया सिक्सटीन प्लस कितना हो गया एट आर इक्वल्स टू क्या हो जाएगा आर स्क्वायर प्लस कितना हो गया वन वन सिक्स। ठीक है, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल आउट तो एट आर इक्वल्स टू कितना हो जाएगा आपका हंड्रेड, तो आर इक्वल्स टू कितना हो गया ट्वेल्व पॉइंट फाइव। अब पूछा वॉल्यूम, वॉल्यूम बताइए। वॉल्यूम मेरे भाई चार बटे तीन पाई यानी बाईस बटे सात इंटू आर स्क्वायर, पाई तो है ऑप्शन में है पाई, तो पाई तो नहीं हटाना पड़ेगा, into pi r cube, r cube कितना है साढ़े बारह यानी एक सौ पच्चीस बटे दस, एक सौ पच्चीस बटे दस और एक सौ पच्चीस बटे दस कर देता हूं मैं। अब एक काटना पीटना है मेन, देखो दो ही चीजें होती है, एक तो कंसेप्ट, एक होती है कैलकुलेशन। ठीक है, तो कैलकुलेशन अगर आप लोगों को थोड़ी वीक है तो कैलकुलेशन आपको करनी होगी, तो ये कैंसिल आउट हो गया, हो जाएगा दो। ठीक है, ऊपर देखिए एक सौ पच्चीस इंटू एक सौ पच्चीस पंद्रह छह सौ पच्चीस और नीचे कितना आ रहा है छह। ठीक है, पाई इसके साथ में पाई था, क्या है क्या ऐसा? बिल्कुल ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट आंसर है भाई? A option. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बोला है the base of a right prism is a triangle with sides 20 centimeter, 21 and 29 centimeter. If its volume 7560 centimeter cube, then its the lateral surface area is. एक लंब प्रिज्म का आधार एक त्रिभुज है जिसकी भुजाएँ 20, 21 और 29 है। तो सिंपल सी बात है कि अगर मैं किसी ट्रायंगल जिसमें अगर 20, 21 और 29 की अगर बात हो रही हो, इसका मतलब ये हुआ कि वो ट्रायंगल आपका एक राइट एंगल ट्रायंगल होगा। कौन सा ट्रायंगल होगा? एक राइट एंगल ट्रायंगल होगा, क्योंकि 20, 21 और 29 आपका क्या होता है, एक ट्रिपलेट बनता है। क्या बनता है? एक ट्रिपलेट बनता है। क्लियर है? पहली बात तो ये क्लियर होगी। इसका मतलब इसका एरिया कितना होगा? आपने कहा सर एक बटा दो इंटू बीस इंटू इक्कीस, टोटल कितना हो गया दो सौ दस सेंटीमीटर स्क्वायर। क्लियर? अब आगे चलते हैं। अब कह रहा है कि आयतन इतना है तो पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो किसी प्रिज्म का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालते हैं, मतलब लेटरल सरफेस एरिया अगर फाइंड आउट करते हैं तो हम करते हैं उसका जो पेरीमीटर ऑफ बेस यानी बेस का आधार का परिमाप इंटू मल्टीप्लाई बाई हाइट। अब हाइट नहीं है, हाइट कहां से लेके आएँगे? तो हाइट के लिए हम जाते हैं प्रिज्म के वॉल्यूम में, जहाँ पर पता चलता है हमें कि उसका क्षेत्रफल यानी किसका, आधार का क्षेत्रफल यानी एरिया ऑफ बेस Area of base multiply by height. ये कितना है भाई? हमने देखा पिचहत्तर साठ इक्वल्स टू एरिया कितना है? 210 और हाइट कितनी है? अब देख लेंगे, पता चल जाएगा। 21 से कैंसिल आउट हो रहा है क्या? हो रहा है तो कर दो कैंसिल आउट, नहीं हो रहा तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो 21 से अगर कैंसिल आउट करें तो ये कितना हो जाएगा? तिरसठ, है ना, तिरसठ तो ये बारह एक सौ छब्बीस, तो छह से कर देंगे तो ये तो खत्म हो गया, छत्तीस। एच इक्वल्स टू कितना आ गया? थर्टी सिक्स। एच का मान हमारे पास में कितना आ गया? Thirty six. अब हमें पूछा है कि बताइए लेटरल सरफेस एरिया क्या होगा। लेटरल सरफेस एरिया के लिए हम क्या करते हैं? पेरीमीटर ऑफ बेस, यानी बेस का परिमाप, बेस का परिमाप, आधार का परिमाप, ठीक है, यानी perimeter of base multiply by height, ठीक है। तो पेरीमीटर, बेस का पेरीमीटर कितना हो गया, इनको जोड़ दो, तो ये हो गया आपका 21 प्लस उनतीस प्लस 20 इंटू हाइट कितनी है? 36। तो ये देखिए टोटल कितना आ रहा है, हमने कहा भी ये सर हो जाएगा 50 और 20, 50 और 20 आपका कितना हो जाएगा, हमने कहा सर 70 इंटू हो गया आपका 36, ठीक है। तो ये आपका कितना हो जाएगा, हमने कहा सर 2100 और सात इंटू छह कितना होता है आपका 42, ठीक है। तो 2520 कितना आ रहा है, 2520। सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। कौन सा ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा भाई? सी ऑप्शन। क्लियर है, समझ में आ रही है बात आपको? तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। ओके, चलते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या बोला है, a solid cylinder of base radius 12 centimetre and height 15 centimetre is melted and mount, uh, melted and recast into n toys each in the shape of a right circular cone of height 9 centimeter mounted on a hemisphere of radius 3 centimeter, then find out the value of n. आधार त्रिज्या 12 सेंटीमीटर तथा ऊंचाई 15 सेंटीमीटर वाले एक ठोस बेलन को पिघलाकर, देखिए बेलन का जो आयतन है उसको हमने कन्वर्ट किया है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, सिलेंडर का जो वॉल्यूम है वो कितना है, तो आपने देखा आधार त्रिज्या ये है, तो मैं इसको बोल सकता हूं ये पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। तो पाई में कन्वर्ट कर लेता हूं, पाई आर स्क्वायर बारह इंटू बारह इंटू पंद्रह, ठीक है, ये मैंने इसको ले लिया, ठीक है। तो ये हो गया आपका एक सौ चौवालीस इंटू फिफ्टीन पाई, क्लियर है। यहां पर हमने ये वॉल्यूम ले लिया ये। उसके बाद में कह रहा है कि भाई कुछ खिलौने बनाए गए जिनमें से प्रत्येक तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धगोले के शीर्ष पर ऐसे खिलौने बनाए।
तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धगोले के शीर्ष पर स्थित एक लंब वृत्तीय शंकु के आकार में है। इनके ऊपर एक क्या लगा दिया हमने, शंकु भी लगा दिया एक, ऐसे, ठीक है, इस तरीके से। तो जिनकी ऊंचाई कितनी है, नौ सेंटीमीटर लीजिए। तो एन का मान ज्ञात करें तो इसका मटेरियल, इसका वॉल्यूम निकालना पड़ेगा हमें। तो इसके वॉल्यूम के लिए आपको पता होना चाहिए, इसका होता है दो बटे तीन पाई आर क्यूब, इसका होता है एक बटे तीन पाई प्लस एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, इसका एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच। क्लियर है, समझ में आई बात? अब इसमें से हम क्या करते हैं, एक बटे तीन यानी पाई बाई थ्री को कॉमन ले लें, ठीक है, पाई बाई थ्री को कॉमन ले लें, क्यों इनमें आर इनका अलग है, क्योंकि इससे मैच नहीं होगा, इसका आर अलग है, इनका आर अलग है, तो इसलिए हमने देखा अंदर टू आर क्यूब आ जाएगा प्लस इधर आर स्क्वायर एच आ जाएगा, ठीक है। इस चीज को उठाते हैं और इसमें भाग देते हैं, हमें संख्या निकालनी है। संख्या निकालने के लिए क्या होगा, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर अपॉन नीचे आ जाएगा वॉल्यूम ऑफ टॉय, ठीक है। तो आपने कहा कि वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, इसकी अगर बात हो रही है तो सिलेंडर का वॉल्यूम तो बारह इंटू बारह इंटू पंद्रह पाई है, और नीचे अगर हम इनकी बात करें तो ये तो पाई बाई थ्री है, और अंदर मल्टीप्लाई क्या हो रहा है, दो into R cube, R cube क्या है, तीन सेंटीमीटर, ठीक है। तो तीन सेंटीमीटर वाले लगे हैं, तीन इंटू तीन इंटू तीन, और प्लस नीचे आपका क्या है, और आपका क्या आर स्क्वायर एच, तो तीन इंटू तीन इंटू एच आपका क्या है, नौ, ये है सारा, ठीक है। पाई से पाई आपका cancel out, pi cancel out हो गया। अब इसको भाई आप सोल्व करने की कोशिश करो, क्योंकि मेंस का क्वेश्चन है, फिर कैलकुलेशन यहां पर इसने डाल दी। आपने देखा ऊपर एन की वैल्यू कितनी आ गई भाई, बारह इंटू बारह इंटू पंद्रह, नीचे आपका कितना है, आपने कहा सर ये वन बाई थ्री है तो थ्री भी ऊपर चला जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। नीचे कितना आ गया तो ये हो गया भाई सत्ताईस और दो चौवन, तो फिफ्टी फोर प्लस यहां पर भी कितना हो गया सत्ताईस और तीन इक्यासी, एट्टी वन। तो एन इक्वल्स टू, या मैं यहां से आप सत्ताईस कॉमन ही ले लेता हूं, इसमें से मैंने सत्ताईस कॉमन लिया तो नौ तीन सत्ताईस, इसमें सत्ताईस अंदर दो बचेगा, यहां तीन बचेगा, तो इंटू कितना आ जाएगा, पांच आ जाएगा। इंटू कितना आ गया, पांच। अब देखिए पांच से कैंसिल आउट हो कितना हो गया, तीन।
यहाँ से अगर मैं कैंसिल आउट करूँ इनको तो देखना आप यहाँ पर ये कितना हो जाएगा, ये तीन चला जाएगा, इसमें से तीन गया चार, ये सत्ताईस उड़ गया। ऊपर बारह इंटू चार कितना आ गया, अड़तालीस। तो कहने का मतलब खिलौनों की संख्या कितनी है, अड़तालीस। तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। लेकिन क्वेश्चन देखिए कितना कैलकुलेटिव बनाया है, लेकिन क्वेश्चन अच्छा ज़रूर है, लेकिन एग्ज़ाम में टाइम के हिसाब से कैलकुलेटिव है, ये चीज ध्यान में रखनी है। चलिए इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। उसमें आपको क्या बोला गया है, a sector of radius 10.5 centimetre with the central angle 120 is folded to form a cone by joining the two bounding radii of the sector. What is volume of cone so form? बोला क्या है, 120 डिग्री, 120 डिग्री वाला कोई ऐसे है, मान लीजिए ये 120 डिग्री है, 120 डिग्री वाला कोई सेक्टर है, इसको तुमने क्या किया, रेडियस are है, इसको तुमने फोल्ड करके एक कोन बना दिया, इस टाइप की स्ट्रक्चर बना दी। इसकी रेडियस are है, इसकी रेडियस मैं कैपिटल आर बोल देता हूं, इसकी रेडियस कैपिटल आर बोल देता हूं। समझना क्वेश्चन को। एक्चुअल में कोई टुकड़ा लेना ऐसा इसी शेप का, और इनको ये जो पोर्शन है इनको ऐसे मिलाओगे तो नीचे वाला देख, नीचे वाले पर गौर देना आप, मान लीजिए ये टुकड़ा है ऐसे, इनको अगर आप मिलाओगे, देखो नीचे वाला ये पहले ऐसे है, समझना, अब ये देखिए मैच हो रहा है तो ये वापस क्या हो रहा है, राउंड। तो कहने का मतलब इसकी जो परिधि है, ये आर्क है, ये चाप की लंबाई है, ये क्या होती है, किसमें कन्वर्ट हो जाती है, आपने कहा ये क्या बन जाती है, ये परिधि बन जाती है, सरकमफ्रेंस ऑफ द बेस, ठीक है, circumference of the base of the cone, ठीक है। तो आपने क्या किया कि भाई इसकी जो चाप की लंबाई हम कैसे निकालें, तो उसके लिए आप बोला है कि 10.5 सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्तखंड जिसका केंद्रीय कोण 120 डिग्री है, इसे मोड़कर एक वृत्तखंड की दो सीमांकन त्रिज्याओं को जोड़कर एक शंकु का निर्माण किया जाता है, तो शंकु का आयतन बताना है। तो सबसे पहले हमें रेडियस बतानी होगी, है ना। अब आपको करना क्या, इसकी जो रेडियस है वो इसकी ये ट्रांसवर्सल लेंथ होता है, ये ध्यान में रखना, इसकी रेडियस ट्रांसवर्सल लेंथ बन जाती है क्योंकि हम उनको जोड़ देते हैं, ठीक है। अब दूसरी बात हमें क्या निकालना है, तो आपने देखा इसकी जो परिधि है, इसकी जो परिमाप बचा है, अब ये परिमाप है कितना, है ना, ये परिमाप कितना है, ये परिमाप इसकी किसके बराबर हो जाता है, किसके बराबर हो जाता है, इसकी परिधि की। इसकी परिधि कितनी है, टू पाई आर. इसकी परिधि कितनी है, टू पाई आर. इसकी लेंथ कितनी होगी आपको सर 120 अपॉन कितने में से, 360 में से, और किसका, टू पाई आर का। आर कौन सा, ये, ठीक है। अब देखना इसमें से ये थ्री हो जाएगा, टू पाई से टू पाई चला जाएगा, तो आपने देखा कि ये जो आर है ये आर बाई थ्री के इक्वल है। आर बाई थ्री के इक्वल है। इसका मतलब ये अगर 10.5 है तो बटे में क्या आपका तीन तो ये 3.5 सेंटीमीटर होगा। स्मॉल are कितना आ जाएगा? 3.5 सेंटीमीटर आ गया। क्लियर है? अब मुझे निकालना है शंकु का आयतन तो वॉल्यूम ऑफ़ ए कोन कितना है? आपको सर ये होगा pi by three R square तो थ्री फाइव यानी मैं नीचे टेन कर दूँ, फिर थर्टी फाइव नीचे टेन कर दूँ, और कितना आ जाएगा भाई? है ना? तो इंटू क्या हो जाएगा? एच अब एच नहीं है हमारे पास में। एच कहाँ से लेके आए? अब उसके लिए आपको क्या करना होगा? वापस आपको चलना होगा यहाँ। तो एच निकालने के लिए आप क्या करोगे? H equals to L ही इसका आर है है ना? तो आपने क्या किया? 10.5 का होल स्क्वायर माइनस 3.5 का होल स्क्वायर। जब मैं ये होल स्क्वायर ये जब ओपन किया तो ये हो गया 110 25 ये होगा ना? माइनस तीन चार बारह बारह पच्चीस। इसमें से जब मैं ये हटाता हूँ तो 1025 आपका चला गया तो ये मेरे पास में टोटल कितना आ गया भाई? ये टोटल अंदर आ जाएगा। एक हज़ार पच्चीस चला गया तो इसमें से फिर 200 बचा, मेरे पास कितना आ जाएगा? तो फिर उसके बाद में वैल्यू कितनी हो जाएगी? आप देखिए ये ग्यारह हज़ार है ना, फिर दस हज़ार बचेगा, फिर दो सौ चला जाएगा, अट्ठानवे सौ आ जाएगा। ठीक है, कितना आ गया? अट्ठानवे सौ। क्लियर? अब अट्ठानवे सौ का मतलब क्या हो गया? आपने कहा सर ये हो जाएगा टोटल अच्छा पॉइंट भी है। Okay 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 okay, point को कैसे भूल सकते हैं? तो यहाँ पर हमारे पास में क्या पॉइंट है ना, ये लीजिए, तो पॉइंट गायब, तो हमारे पास में 98, तो 98 बन जाएगा हमारे पास में 49 forty nine into two seven root two, कितना हो जाएगा? सेवन रूट टू। अब मिल गई हमें हाइट, तो हम यहाँ पर पुट कर देते हैं सेवन रूट टू, क्या रखते हैं? सेवन रूट टू। अब देखिए फटाफट इनको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। हमने देखा भाई रूट टू रूट टू सारा जुगाड़ पड़ा है, सारा सब कुछ सेट है, पाई भी रखना है, कोई दिक्कत नहीं है, बाकी जो हट रहा है उसको हटा दो। तो यहाँ से हम इसको हटाते हैं, ये आ जाएगा टू, है ना, और वैल्यू हमारे पास में क्या आ रही है, तो ये आ जाएगा सेवन, ये आ जाएगा टू और ये आ जाएगा सेवन। ठीक है, तो अब फाइनली हमारे पास में और कोई कैंसिल आउट हो नहीं रहा, तो ये हो जाएगा भाई तीन सौ तैयलीस रूट टू अपॉन हो जाएगा ट्वेल्व पाई, ये आ जाएगा इसका वॉल्यूम, ये आ जाएगा इसका वॉल्यूम। क्लियर है? तो तीन सौ तैयलीस रूट टू अपॉन पाई यानी डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? देख लो फटाफट एक बार क्वेश्चन को देखो।
ओके, तो इस प्रकार हमने इस वीडियो में देखा कि क्वेश्चन नंबर एक से लेकर 125 तक सभी क्वेश्चन के हमने सॉल्यूशन किए हैं। अब इसके, इस वीडियो के अंदर बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो कैलकुलेटिव है, और कैलकुलेटिव क्यों है? क्योंकि मैं आप लोगों को बता चुका हूं वैरायटी क्वेश्चंस हैं, तो हमने सारे उस टाइप के क्वेश्चन जो मेंस में आए हैं या किसी जिनमें बहुत सारे कंसेप्ट लगे हुए हैं, क्योंकि वैरायटी क्वेश्चंस एक्चुअल में टीचर जब खुद करवाता है तो नंबर ऑफ बेसिक या नंबर ऑफ कंसेप्ट आपको सीखने को मिलते हैं। प्रैक्टिस क्वेश्चन तो आप बहुत सारे खुद भी कर सकते हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चन तो हो सकता है कि मैक्सिमम तो वन लाइनर है, लेकिन प्रैक्टिस जो वैरायटी क्वेश्चंस है उसमें आपको बहुत सारी चीजें देखने को मिलती है, बहुत कुछ आपको नया सीखने को भी मिलता है। इसलिए इसमें सारे इस टाइप के क्वेश्चन है, आप एक बार इनको बढ़िया तरीके से देखें, इनको समझें और इस पर प्रैक्टिस करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much, wish you all the best.